कि there are three types of behaviour. एक जो बिहेवियर होता है वो निगलेक्टेड होता है, ध्यान ही ध्यान ही नहीं देते।
यानी एक दूसरे को आप ध्यान नहीं दे रहे हो।
एक जो बिहेवियर होता है वो बहुत ओवर इन्वॉल्व होता है, दूसरे को इंडिविजुअल स्पेस ही नहीं मिल रही है। तीसरा जो बिहेवियर होता है जो मैनिपुलेटिव होता है, मतलब कि खुद की गलती ना मानना और दूसरे के ऊपर गलती थोप देना। अभी हमारे सेशंस में ऐसे भी सुनाई देता है कि तो पॉजिटिवस होत नहीं।
पेरेंट्स जो हैं बच्चों के जिनकी शादी आज हो रही है, they are not Gen Z obviously, वो तो मिलेनियल ही हैं, couples हैं।
हम्म।
उनको क्या अपने व्यवहार में या क्या अपने थॉट्स में परिवर्तन लाना चाहिए आज के जनरेशन के हिसाब से जिनकी आज शादी हो रही है, क्योंकि काफ़ी ज़माना बदल चुका है, राइट? हम इतने टाइप ऑफ relationships देखते हैं अपने लाइफ में, वो चाहे माँ बाप हो या भाई बहन हो या दोस्त हो, लेकिन जो पति पत्नी का relationship होता है या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का जो relationship होता है, उसी को सबसे ज़्यादा लोग जस्टिफिकेशन चाहते हैं। भले मैं अपने माँ बाप के साथ तो पीसफुली रह ही रहा हूँ ना, भले कितने भी झगड़े हो जाए, दोस्तों के साथ तो एक दूसरे मतलब फाइट भी हो जाए तो भी मैं वापस रिकवर कर लेता हूँ। लेकिन यही जो एक कपल relationship होती है या मैरिड relationship होती है, उसी को इतना ज़्यादा जस्टिफिकेशन या लोग ऐसे क्यों समझते हैं कि ये ख़राब चल रही है या फिर ये सही चल रही है, इसको इतना जज क्यों करते हैं लोग?
द थिंग इज़ क्या है ना कि लोगों के बहुत बहुत अलग अलग तरीके होते हैं ये romantic relationship के बारे में देखने का। सो, कुछ लोग ये romantic relationship को कभी कभी एक प्रेशर के तौर के ऊपर भी देखते हैं, कुछ लोग इसको ठीक है कैजुअल है, या फिर तीसरे प्रकार के लोग जो होते हैं वो ऐसे होते हैं कि जो बैलेंस संभाल सकते हैं।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, कुछ कभी कभी ऐसे होते हैं ना गर्लफ्रेंड एंड बॉयफ्रेंड, अगर बॉयफ्रेंड ने कुछ बोल दिया तो गर्लफ्रेंड उसको पर्सनली ले लेती है कुछ चीज़ें।
हाँ। हम्म।
Similarly vice versa as well, girlfriend ने कुछ बोल दिया तो बॉयफ्रेंड उस चीज़ को पर्सनली ले लेता है।
Correct. करेक्ट।
सो, अभी हमें यही देखना है कि हम आप मतलब जो भी है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो या पति पत्नी है, तो आप दोनों बैलेंस कैसे रख सके और कौन सी चीज़ें पर्सनली लेनी है या पर्सनली नहीं लेनी है।
क्या ये इस वजह से हो रहा है क्योंकि माँ बाप के साथ तो हम बचपन से रह रहे हैं, भाई बहन के साथ हम बचपन से रह रहे हैं, सो उनको क्या पसंद है ना पसंद है, या फिर उनका किस तरह से बोलना एक्चुअली गुस्से वाला है और किस कौन सा टॉन्ट है, मुझे सब समझ में आता है।
हम्म हम्म करेक्ट
और मुझे जो ये relationship है जो नई नई होती है फॉर एग्जांपल, या फिर जो ब्लड रिलेशन नहीं है, तो उस केस में ये समझना मुश्किल है क्योंकि सामने वाले का we don't understand everything.
correct. अभी सच बात कहूँ तो कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन माँ बाप हम चूज़ नहीं कर सकते ना, एक ही माँ बाप है ना।
अच्छा। <laughs> सो you are saying कि ऑप्शन है और हम चूज़ कर सकते हैं, इसलिए हम लोग उसके साथ रहना में भी कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं चाहते हैं, right?
<laughs> तो यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शंस मिल रहे हैं हमें। Exactly exactly correct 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 correct.
So relationships fail होने का जो प्राइमरी रीज़न है, क्या वो ये कह सकते हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने की वजह से होता है?
Yes, so not yes, this is a primary reason, and at the same time the basic primary reason is acceptance.
Correct.
क्योंकि एक्सेप्टेंस ही नहीं है लोगों को। अगर आपको पता है कि आपको इस औरत के साथ आए फिर आपको इस आदमी के साथ रहना है, तो उसकी खूबियाँ और खामियाँ दोनों एक्सेप्ट करना ज़रूरी है।
हम्म
करेक्ट?
एग्जैक्टली।
लोगों को वही समझ में नहीं आता है कि क्या एक्सेप्ट करना है और क्या, मतलब क्या एक्सेप्टेबल है और क्या एक्सेप्टेबल नहीं है।
और क्या कौन सी चीज़ चलाई जा सकती है तो वो वो
एग्जैक्टली. और कौन सी चीज़ छोड़ भी सकते, विच इज़ फाइन, ओके. अभी कुछ कुछ फॉर एग्जांपल मैं ये बोलना चाहूँगी कि कुछ कुछ औरतें ऐसी होती हैं ना कि पति मार रहा है, पति गालियाँ दे रहा है, they are fine with it.
hmm वो एक्सेप्ट कर लेती है।
Exactly, which is unhealthy ideally, but उनको ऐसा लगता है कि ठीक है पति परमेश्वर है तो एक्सेप्ट कर लेना।
<laughs> obviously obviously yes. या whatever they think they are accepting, तो इसका मतलब ये है कि उनको वो फेल नहीं हो रहा है, ऐसा क्या कहा जा सकता है।
Exactly, exactly, yes,
बट किसी किसी केस में अगर थोड़ा सा भी ऊंची आवाज़ में बोल दिया तो भी उनको लगता है कि नहीं ये अच्छा नहीं हुआ मेरे साथ।
hmm,
सो, वो सेंसिटिविटी पे भी डिपेंड करता है।
yes,
सो so, आप जब कह रहे थे कि दोनों को मिलकर एक्सेप्टेंस करना चाहिए, बट जनरली जब relationship स्टार्ट होता है किसी कोई भी इनिशियल लेवल पे, सो हमें एक दूसरे की सिर्फ अच्छा ही दिखाई देती है, हमें बुराई तो दिखाई नहीं देती।
करेक्ट, करेक्ट. Hmm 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 करेक्ट, correct,
मतलब अरे आ, सामने वाला कितना खूबसूरत है, या सामने वाले के पास ये सब चीज़ें हैं, या सामने वाला ये करता है या करती है, ये सब देखने के बाद हम उसको एक्सेप्ट करने लग जाते हैं।
hmm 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 hmm
बट वी डोंट रियलाइज़ कि उसकी नेगेटिविटीज़ क्या हैं, या हैं तो भी वो दिखती नहीं है हमको।
correct, एग्जैक्टली,
जैसे वो अगर स्मोक भी करता है या करती है तो चलो जाने दो, वो बहुत ज़्यादा घूमता फिरता है या फिरती है तो भी हमको दिखाई नहीं दे रहा, जबकि दिखाई दे रहा होता है, but we don't accept that.
correct, हाँ, Correct.
So ये कैसे केटर कर सकते हैं?
द थिंग इज़ कि कभी कभी ऐसा होता है ना हमारा भी, आप कभी देखो फॉर एग्जांपल कि अ, अगर आप रास्ते से जा रहे हो, ओके, एक औरत गुजरी, उन, उसका बहुत अच्छा है।
हम्म
कभी कभी ये मेरा भी ऐसा होता है कि she is passing by and she is wearing really beautiful clothes and everything, and I am like wow look at her, she is really beautiful.
correct
So इसका मतलब ये नहीं ना कि मुझे उससे प्यार हो गया है।
Correct. हम्म
Correct. So people does not understand कि कभी कभी ऐसा होता है कि लोग समझ नहीं पाते कि एडमायरेशन क्या है, अट्रैक्शन क्या है और इन्फेचुएशन क्या है।
हम्म
करेक्ट। सो जब एक चॉइसेस की बात आती है, करेक्ट, कि आपको कौन सा पर्सन या फिर कौन सा पार्टनर चूज़ करना है, दे गेट कंफ्यूज्ड, क्योंकि जो ऊपर दिख रहा है उसी को ही वो प्यार मान लेते हैं या फिर चूज़ चॉइसेस मान लेते हैं।
हम्म हम्म वही वो मान लेते हैं। हम्म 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 हम्म।
लेकिन आपको अगर किसी के साथ रहना है तो आपको डीप में जाके उनके बारे में रिसर्च करनी पड़ेगी।
<laughs> तो तो डीप पे कैसे जाए, क्योंकि अभी फॉर मैं एक छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ।
हम्म, करेक्ट,
कॉलेज love से चालू कर देते हैं, क्योंकि सबसे पहले वहीं पे हमको वो अट्रैक्शन महसूस होने लग जाता है, या फिर एटलीस्ट फ्रीडम तो मिल जाती है अट्रैक्शन को अंजाम देने की।
यस, यस,
सो, वहाँ पे अब मैं डीप में कैसे घुसूँ, क्योंकि पॉइंट ये है कि मैं सामने वाले को जानने में बिलीव बाद में करता हूँ, उससे पहले मैं बिलीव ये करता हूँ कि मुझे सामने वाला बंदा अच्छा लग रहा है कि नहीं, या बंदी अच्छी लग रही है कि नहीं, उसके बाद ही मैं उसको जानना चाहूँगा, राइट।
हम्म। हम्म।
सो मैंने अगर अपने मन में बना लिया है कि वो लड़की मुझे पसंद है, या किसी लड़की ने बना दिया कि वो लड़का मुझे पसंद है, तो मैं ऑलमोस्ट सारे सपने देख लेता हूँ ना साथ में, या फिर एटलीस्ट सामने घूमना फिरना तो मैं मैं तो सोच ही लेता हूँ, भले मैं शादी तक नहीं जाऊँ कि साथ में घूमेंगे अपन, मतलब whatever is the case.
हम्म। हम्म। अंडरस्टूड। करेक्ट, फैमिली बनाना, बच्चे पैदा करना, करेक्ट। यस, यस। हम्म।
So इस केस में डीप में तो बाद में जाना होगा, पहले तो मुझे अपने अट्रैक्शन को फाइनलाइज तो करना होगा, हाँ ये मेरा अट्रैक्शन तो है।
Correct. हम्म। हाँ।
सो मैंने आधा फाइनल तो पहले ही कर चुका हूँ, तो अब मैं ये कैसे डीप में जाने का, और उसको मुझे नेसेसरी नहीं लगता ना कि मैं अभी क्या पूछूं इससे ज़्यादा सवाल, मुझे तो अच्छे लगती ही है।
करेक्ट। कोई बात नहीं, अगर आपको अट्रैक्शन से भी प्या-, अगर आपको लगता है कि मुझे इस बात से प्यार महसूस हो रहा है, या फिर मुझे ये आदमी जो है, या फिर ये जो कोई भी है, that girl I like her, that is totally fine.
करेक्ट। हम्म hmm
But अगर आप उसके साथ रह रहे हो तो उसकी, अगर आप जब रहना स्टार्ट कर देते हैं तभी आप, हमें ऐसा महसूस होता है ना कि अरे मैं गलती तो नहीं की ये मैंने इसको चूज़ करके।
हम्म
तब जब भी आपको ये क्वेश्चन मार्क आया ना कि मैंने इसको चूज़ करके गलती तो नहीं की, तो यही है कि आपको अगर यस, तो एक इंडिकेशन है।
ये एक इंडिकेशन है।
And at the same time आपको तभी समझना चाहिए कि अगर मैं इससे प्यार करता हूँ या फिर मुझे इसके साथ रहना है तो मुझे उसकी खूबियाँ कमियाँ जो भी है वो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी।
हम्म
या फिर कभी-कभी कुछ couples ऐसे भी होते हैं कि they are ready to work on their, uh, weaknesses.
लेकिन ये जब Correct, and वो उसको सुधारने के लिए तैयार भी हैं, पर वो एक्सेप्टेंस होना चाहिए वंस अगेन।
एग्जैक्टली, सुधारने के लिए यस, एक्सेप्टेंस होना चाहिए।
सो मैं ये कह रहा था कि जब ये पॉइंट दिमाग में आता है, अरे यार मैंने कोई गलती नहीं कर दी, सो ये बात आपको बाद में रियलाइज़ होती ही है, right.
हम्म। हम्म। Correct.
It is very normal कि यार मैंने स्टार्टिंग में तो सारी अच्छाइयाँ ही देखी, मैंने बुराइयाँ देखी नहीं, और अभी मैं आ, मुझे गलतियों का रियलाइजेशन हो रहा है। इसका मतलब यह है कि आपने स्टार्टिंग में जज नहीं किया ढंग से बंदे को या फिर बंदी को, और आपने उससे सही सवाल नहीं पूछे या सही तरह से उसको जाना ही नहीं।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
आपको जब जो स्वीट स्पॉट अच्छा लग रहा था तो आपने उसमें रहना पसंद किया।
यस। सब आपको स्ट्रॉबेरी वर्ल्ड लग रहा था कि सब अच्छा होगा।
<laughs> और भले मुझे मालूम भी था कि उस वो, वो उसमें कुछ कमियां हैं सामने वाले आदमी में, तो भी मैंने वो एक्सेप्ट कर ली थी।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
यानी कि you are living in a strawberry world and आपने उसको इग्नोर ही कर दिया।
yes.
तो ये सही समय क्या होता है कि हम ये एक्चुअली बात कर सकते हैं सामने वाले से, ताकि I don't know साथ में रहा जा सके।
यस। फॉर एग्जाम्पल अगर आप पहली बार relationship में जा रहे हो तो, या फिर पहली बार या फिर कितने भी बार जा रहे हो, इट्स इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, अगर आप कौन से भी relationship में जा रहे हो तो आपको एक दूसरे को समझना पड़ेगा, परखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि उसको क्या चीज़ें चलती है, क्या चीज़ें नहीं चलती।
हम्म हम्म हम्म
तो इसमें झगड़े तो होते ही है, करेक्ट?
<laughs> यस।
और वो झगड़े भी कैसे सॉल्व होते हैं या फिर कैसे सॉल्व करना है, ये भी देखना भी कपल को ज़रूरी होता है।
पर एक दूसरे को जानने के लिए जो आप बोल रहे हैं ना डीप जानना है, अभी मुझे आ, मैं भी साथ में कोई भी जन रह रहा है साथ में, एंड उसके अंदर आ, मुझे महसूस नहीं हो रहा है कि ये एक्चुअली झगड़ा है या actually it is a red flag या फिर ये तो मुझे बिल्कुल चलने वाला नहीं था, लेकिन मैं चला रही हूँ या चला रहा हूँ just because I like the appearance या मुझे जो वो जो जिस वजह से मुझे अट्रैक्शन हुआ था।
हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म। Correct correct करेक्ट करेक्ट
तो ये चीज़ बाद में रियलाइज़ हो रही है, इसका मतलब तुमने ही तो गलत डिसीजन लिया था।
यस
लेकिन ये फिर फॉर्मलाइज कैसे किया जाए? ये तो आप जो बोल रहे हैं वो काफ़ी फॉर्मल फॉर्मल लग रहा है कि पहले आप बात कर लो और ये ये बात क्लियर होनी चाहिए एक दूसरे में।
hmm hmm hmm
पर जब अंदर होता है relationship में कोई आदमी या औरत तो वो इतना सब सोचता नहीं है ना।
correct हाँ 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 हाँ।
ही थिंक्स के अरे अच्छा लग रहा है तो इसको कंटिन्यू करे जाते हैं।
यस हम्म हम्म
सो ये बात कब की जाए? मतलब मेरा सवाल ये है।
करेक्ट अभी कभी भी झगड़े होते हैं तब झगड़ों में तो बात करना ही नहीं चाहिए ideally correct so give it a time okay तो इसमें टाइम देना ज़रूरी है।
<laughs> yes
इसका मतलब टाइम देना मतलब उसके ऊपर सोचना नहीं ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म।
आप टाइम दे रहे हो मतलब वो झगड़े को थोड़ा पॉज दे रहे हो and you are taking your own time कि मैं कहाँ गलत थी और वो कहाँ गलत था और मेरे मुझे कौन सी चीज़ें चलने वाली है और उसे कौन सी चीज़ें नहीं चलने वाली है या फिर मुझे उसकी कौन सी चीज़ें नहीं चलने वाली है।
हम्म
So thinking about that you are taking a time okay अभी आपने एक सवाल पूछा था कि adjustment and compromises correct for example एक ऐसा एग्जांपल है कि अ, मैं शायद पीएचडी कर रही हूँ ठीक है?
हम्म correct
पीएचडी के लिए बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है बहुत सारी चीज़ें हैं और I am already married women okay I have other responsibilities as well ठीक है?
हम्म correct हम्म
So financially I cannot focus on it right now okay so अभी मेरे पास क्या है पीएचडी है और घर संभालना है करेक्ट तो ये हुआ कॉम्प्रोमाइज़ का पार्ट कि अभी फॉर फिलहाल के लिए फॉर टाइम बीइंग मैं मतलब वो कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा है when it comes to finances correct.
correct करेक्ट हम्म अच्छा करेक्ट
अगर मेरी पीएचडी नहीं ख़त्म हो रही है फिर मुझे पॉज देना है then I will start doing the same thing तो तो मैं उसके कुछ चीज़ों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करूँगी या फिर शायद शायद फॉर एग्जांपल उसको जो चाहिए वो वो कर लेगा करेक्ट तो इसी में झगड़े में भी ऐसे ही होना चाहिए आइडियली कि झगड़ा थोड़ी देर साइड में रखो okay and at the same time thinking about the in that time think about your conflicts कि किसके बारे में कॉन्फ्लिक्ट्स हुआ था क्या हुआ था तो वो कॉन्फ्लिक्ट्स में मैं कौन सी चीज़ें स्टेप बैक स्टेप कर सकता हूँ और वो कौन सी चीज़ें बैक स्टेप नहीं कर सकती या फिर कर सकती है तो ये सारी चीज़ों के ऊपर आपको सोचना है मतलब कभी कभी होता है ना कुछ लोग बोलते हैं कि टाइम के हिसाब से सब ठीक होता है ऐसा कुछ नहीं होता है अगर आप <laughs> एग्जैक्टली वो और पाइलअप होते जाता है एग्जैक्टली
ओके हम्म okay correct एग्जैक्टली करेक्ट करेक्ट <laughs> ऑटोमेटिकली तो ठीक नहीं हो सकता। यस अगर सॉल्व नहीं किया तो। कुछ कुछ प्रॉब्लम्स मैं आपके उस पर आता हूँ पहले कि कुछ कुछ प्रॉब्लम्स तो अ, ऐसे होते हैं कि जो शायद समय से ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाते हैं अपन अननेसेसरी अपने माइंड में बिल्डअप कर रहे होते हैं।
हम्म। हम्म।
कभी कभार वो छोटी आदतों के रिगार्डिंग होता है और हो सकता है कि अ, मैं सुबह कहीं बाहर से आया हूँ या पूरे दिन भर के थकान से वो इसलिए झगड़ा हो गया।
एग्जैक्टली यस हम्म हम्म
एक्चुअली वी डिडंट मीन कि वो झगड़ा हो जाए।
हम्म
तो इस केस में हो सकता है कि सामने वाले को मालूम था लेकिन वो भी किसी गुस्से में ही था।
हम्म हम्म हम्म
तो एक बार झगड़ा हो भी गया बट तीन दिन बाद हमको समझ में आ जाता है कि नहीं यार ठीक है। Then automatically everything works fine कभी कभी बट समवेयर you said कि एक बार पॉज लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इमीडिएट रिएक्शंस तो उसी गुस्से से निकलेंगे उसी इरिटेशन से निकलेंगे उसी थकान से निकलेंगे।
हम्म। Exactly. Correct. Just take your relationship as a example of movie.
हम्म।
Movie कभी भी तीन घंटे की कंटिन्यूस होती है? नहीं होती।
करेक्ट
उसमें at least fifteen to twenty minutes का ब्रेक तो होता ही है।
Yes.
Correct? But since movies are for only for three hours, इसके लिए उसमें फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स का ब्रेक होता है। बट हमारी लाइफ की मूवी तो चल ही रही है ना, तो उसमें ये छोटे छोटे ब्रेक्स लेना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। <laughs> मतलब कभी नई बात करना भी अच्छा ही है।
हाँ, एग्जैक्टली। और आपको ये देखना है कि कौन सी बातें नहीं करनी और कौन सी बातें नहीं करनी है। करेक्ट।
आप आप ये भी बोल रहे थे कि एक पॉइंट मुझे बहुत अच्छा लगा आपने जो कहा था कि मुझे कौन सी बात मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता हूँ एंड सामने वाला कौन सी बात नहीं कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है, इसके बारे में सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म।
बिकॉज़ अगर मुझे यही मालूम है, मेरा अपना ही मुझे मालूम है कि मुझे क्या चीज़ अच्छा लगता है या नहीं अच्छा लगता, तो और सामने वाले को क्या नहीं अच्छा लगता मुझे पता नहीं है, तो I can not make a rational decision in my mind.
हम्म हम्म हम्म। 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 Exactly, yes, you are right.
तो फिर ये सोचना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि सामने वाले इंसान को क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए।
एग्जैक्टली. तो आजकल क्या है ना, I just think about, I just say about today's generation कि क्या है ना, आजकल love मतलब प्यार है, मुझे कुछ नहीं करना है, ओके?
हम्म। हम्म।
और मैं एडजस्ट क्यों करूँ प्यार में, मुझे तो प्यार चाहिए, मुझे एडजस्टमेंट नहीं चाहिए। लेकिन relationship के साथ साथ अगर आपको किसी भी व्यक्ति के साथ रहना है तो you have to do adjustments, you have to do certain compromises in your life.
It is not just about today's generation, today's generation में तो काफ़ी ज़्यादा दिखने मिलता है, but I have seen many people from हाँ our generation जिसमें भी वो uh, शादी अभी रिसेंटली की है या अभी अभी relationship में आए हैं, तो भी उनको ऐसा लगता है कि यार relationship should not be compromise.
Hmm. Our generation as well. Exactly.
अगर relationship है इसका मतलब कॉम्प्रोमाइज़ है, इसका मतलब तुम्हारा relationship में रेड फ्लैग है, या ऐसा नहीं होता है।
करेक्ट.
जब दो जन साथ में रखे हैं, जैसे मेरा पहला सवाल यही था कि माँ बाप के भी तो आप चीज़ें नोट इग्नोर करते ही हो ना, वो आपको डांट भी देते हैं, मार भी देते हैं, तो भी आप अगले दिन वापस बात तो करते हो, ऐसा थोड़ी ना कि घर छोड़ के चले जाते हो।
Hmm. Hmm. क्योंकि वहाँ पे क्योंकि वहाँ पे नीड है है ना?
<laughs> नहीं नहीं, समझ लो नीड नहीं भी है, समझ लो अलग है केस में, मैं बड़ा हो चुका हूँ अभी, अभी तो मुझे नीड नहीं है ना माँ बाप की, फिर भी मैं माँ बाप की बातें तो सुन लेता हूँ ना, अगर वो डांट भी रहे हैं तो मैं एटलीस्ट उनको, मैं बुरा तो नहीं लगा रहा अपने दिल पे, बट तुम अपने बीवी की या गर्लफ्रेंड की या फिर अपोजिट उसकी बातें आपको दिल पे लग जाती है एंड आप डिसीजंस गलत लेना चालू कर देते हैं, एटलीस्ट आपके ब्रेन में तो सोचते हो नहीं यार ये अभी नहीं चलने वाला है।
हाँ। हाँ। करेक्ट। हाँ। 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 करेक्ट। करेक्ट। एग्जैक्टली. Hmm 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 hmm. एग्जैक्टली.
तो ये कॉम्प्रोमाइजेस ज़रूरी हैं क्योंकि relationship ही है।
Hmm. Exactly.
So there is no relationship without compromises.
It is as simple as that, right?
वही तो है।
<laughs> So I want to know more about कि ज़्यादातर relationship या तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के नाम से जाने जाते हैं या तो पति पत्नी के नाम से जाने जाते हैं, between a man and woman.
हम्म hmm hmm.
क्या क्या टाइप के relationships होते हैं अम, एक कपल relationship जब हम बात करते हैं तब?
Okay, so there are various types of relationship.
हम्म।
आप उसको जो लेबल देना चाहो वो आप दे सकते हो।
<laughs> ओके।
ओके, आइडियली अभी तो है वैसा।
हम्म।
सो द थिंग इज़ कि वहाँ पे कैजुअल relationship आता है, फ्लिंग्स आते हैं, फ्रेंड्स फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स आते हैं।
हम्म।
सो नाउ अगर कैजुअल relationship बोला जाए तो उसमें ज़्यादा इमोशनल इन्वॉल्वमेंट वगैरह होती नहीं है। It just at some level there is a physical intimacy and it depends on individual to individual.
Correct. हम्म।
कुछ केसेस में ज़्यादा होती है, कुछ केसेस में कम होती है।
As the name suggest, casual.
Exactly.
Hmm.
Friends with benefits same as the name suggest, friends है बट उसके साथ साथ बेनिफिट्स भी है।
हाँ, बट साथ में रहना कुछ ज़रूरी नहीं है।
ओके, ज़रूरी नहीं है, राइट।
हम्म हम्म।
फ्लिंग्स, फ्लिंग्स बोले तो it's kind of a one night stand but not exactly situationships हम बोल सकते हैं, kind of.
Situationships. <laughs> Okay.
The third thing जो है वो serious relationships,
Serious relationships पे मैं फोकस करना चाहता हूँ।
that is girlfriend and boyfriend, जो आप दोनों ने एक दूसरे के साथ कुछ ना कुछ तो कमिटमेंट दी है कि you are my boyfriend and I am your girlfriend, that's it.
मान लिया आपको।
So उसको हम सीरियस relationship बोलेंगे।
Okay okay, अंडरस्टूड. उसकी कैटेगरी में डाल देंगे, करेक्ट।
करेक्ट। तो अभी ये सीरियस relationship के वो दोनों के ऊपर है, अगर उनको शादी के लिए रुकना है या फिर उनको लिव इन में रहना है।
अच्छा, इसके बाद का स्टेप वो होगा। सो लिव इन के ऊपर मैं थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ।
यस।
लिव इन में कब रहना चाहिए और शादी में कब जाना चाहिए, ये कैसे डिसाइड करेगा कोई?
हम्म। अगर आपको लगता है कि शादी के पहले आपको एक दूसरे को जो बोलते हैं ना ट्रायल पीरियड <laughs> वो ट्रायल पीरियड में अगर आप दोनों को रहना है कि आप सी क्या होता है ना, जब हम माँ बाप के साथ रहते हैं, अभी आपने बोला कि माँ बाप हमारी गलतियाँ नज़रअंदाज कर देते हैं, वो बोलते नहीं या फिर बोलते भी हैं बट हम उनको नज़रअंदाज कर देते हैं।
<laughs> करेक्ट करेक्ट, yes. करेक्ट. Exactly exactly.
लेकिन हम जब आप किसी थर्ड थर्ड पर्सन नहीं है, you know that person, but हाँ, थर्ड पर्सन के साथ रहना है तो आप जो घर पे कर नहीं सकते थे वो आप यहाँ पे करना है आपको, वहाँ पे कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती है।
हाँ, बट चलो let's call him third person. <laughs> या फिर वहाँ जो अ, करते थे वो यहाँ पे आपको छुपाना पड़ रहा है।
हम्म। Exactly correct.
<laughs> Yes,
या फिर कभी कभी वो दिख भी जाता है, फिर झगड़े हो जाते हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं।
that is why I think live in works the best, क्योंकि आप साथ में रह रहे हो तो आप चौबीसों घंटे या फिर एटलीस्ट मैक्सिमम टाइम आप एक दूसरे के साथ में हो। आपको चलने, उठने, बैठने, सोने, खाने पीने, हर चीज़ आपको दिख जाती है।
एग्जैक्टली। एक दूसरे की आदतें। करेक्ट करेक्ट। तो कभी कभी क्या होता है ना, लोग most of the time confuse हो जाते हैं कि love है तो मुझे उसको उसके लिए सारी चीज़ें करनी है, मुझे उसका साथ देना है ज़िंदगी भर, चाहे वो गलत करे या सही करे, he is ही और she is right, I have to be there with her.
हम्म।
नहीं, ऐसा नहीं होता है।
ओके। हम्म।
आई मैं बस ये कहूँगी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उतनी ही ज़रूरी है जब आप किसी लिव इन relationship में जाते हो। Okay exactly correct करेक्ट लीगली कुछ नहीं है उसका।
क्योंकि इट इज़ लाइक ऑलमोस्ट पति पत्नी जैसी आप रह रहे हो, इट is just आपने शादी नहीं कर रखी है, लीगली कुछ भी नहीं है। सो, आपके पास कोई बॉन्ड ऐसा नहीं है कि जो आपको एकदम ही एक दूसरे की तरफ ये,
यस या फिर आपके रिलेटिव्स को भी वो पता नहीं है।
हाँ, और एटलीस्ट अपने को मालूम है कि मैं मेरे पास एटलीस्ट सेफ साइड है कि मेरे को अगर relationship नहीं पट रहा है तो आई कैन जस्ट बी, मतलब मैं अपने चला जा सकता हूँ, चली जा सकती हूँ।
हम्म हम्म
सो एक कपल को, एक थोड़ा सा बेसिक सवाल से शुरू करता हूँ मैं, एक कपल को कैसे पता चले कि वो क्या टाइप के relationship में है apart from living and marriage?
करेक्ट करेक्ट हम्म
क्योंकि बहुत केसेस में जैसे आप कह रहे हैं ना कि आप एक अगर एक बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड हैं तो ये केस है, या फिर एक कैजुअल relationship है या फ्लिंग है। सो समटाइम्स हम जज ही नहीं कर पाते हैं कि हमारा कौन सा टाइप ऑफ relationship है।
करेक्ट.
ये कैसे पता चले किसी भी इंसान को?
सो इन दैट केस जो भी लड़का या लड़की है उन दोनों को बैठ के बातें करनी होगी कि हमारा relationship कौन से स्टेज पे है, how you are seeing this relationship.
ये कुछ ज़्यादा फॉर्मल नहीं लग रहा?
लग रहा है ना, लग रहा है, मैं ये नहीं बोल रही हूँ नहीं लग रहा है, बट अगर आप बोलोगे नहीं तो आप यही भ्रम में रहोगे ना, हाँ मैं तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, तो ये तो अजम्पशन हो गया, राइट?
करेक्ट, हाँ। <laughs> ये तो अजम्पशन है, लेकिन यही लोग अज्यूम करते हैं ना मैक्सिमम केसेस में।
एग्जैक्टली, बट अजम्पशंस लेना भी ज- गलत है ना relationship में, कौन से भी relationship में।
This is a very good point, क्योंकि ये इनफैक्ट लोगों को यही नहीं पता होता है स्पेशली अर्ली लाइफ में कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड होने के अलावा भी कोई ऑप्शन है, होता है।
Exactly,
There is something called different things. So
and there is nothing wrong in it. कुछ लोग इसको रॉन्ग भी खे- बेल- कहलाते हैं कि तू उसके साथ सिर्फ खेल रहा है या फिर तू उसके साथ सिर्फ खेल रही है। ऐसा नहीं होता है, हर एक के अलग अलग नीड्स होते हैं, हर एक के अलग अलग प्रायोरिटीज़ होते हैं। तो इसी के हिसाब से ही आपको वो जो भी लड़का है या लड़की है वो देख के ही आपको relationship का टैगलाइन देना ज़रूरी है।
वो what I like about this part is कि जनरली क्या होता है, अगर हमको relationship में जाना है सो हम ये अज्यूम अज्यूम कर लेते हैं कि मुझे सामने वाले को प्रपोज करना होगा एंड उसको अपने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बनने के लिए पिच करना होगा, मतलब <laughs> मैं थोड़ा कॉर्पोरेट लैंग्वेज में कह रहा हूँ।
हम्म हम्म exactly yes you are right.
सो तो फिर वो सामने वाला एक्सेप्ट करेगा एंड देन हमारा relationship शुरू होगा।
Correct. यस, आइडियली इसको ही कंसेंट लेना या देना बोलते हैं, जो लोग भूल जाते हैं in any relation.
Correct. So as what I knew from my college life, यही एक टाइप ऑफ चीज़ जो है वो कर सकते थे हम वेरी स्टार्ट में।
Yes. Hmm hmm हम्म
लेकिन एक चीज़ जो आपकी बात से मुझे बहुत अच्छी लगी कि you can also talk about any other type of relationship with the front person.
exactly हाँ।
जैसे कोई लड़का किसी लड़की को पसंद कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं ज़रूरी है कि तुम्हें उसको प्रपोज करना ही ज़रूरी है, तुमको एक सीरियस relationship में आना ही ज़रूरी है। There are other options as well जो आप ऑप्शन चूज कर सकते हो।
correct correct करेक्ट
हो सकता है चलो साथ में से घूमना चालू कर देते हैं, उसके बाद अगर कुछ लगेगा तो देखेंगे जाएंगे।
हाँ। हम्म मैं यहाँ पे कुछ निगेटिव प्रमोशन नहीं कर रही हूँ किस चीज़ का, मैं बस ये कहूँगी कि it's a individual choice.
<laughs> जी। हम्म
Okay, इंडिविजुअल के इंडिविजुअल कभी कभी जैसे हमने कहा कि कुछ लड़कों को relationship या फिर शादी बहुत बर्डन लगती है, करेक्ट?
करेक्ट।
तो स्टार्ट फ्रॉम बेसिक्स कि आपको क्या जम रहा है। अगर आप ट्राई ही नहीं करोगे तो आपको पता कैसे चलेगा?
पर शादी को तो ट्राई नहीं किया जा सकता ना। हाँ।
नहीं शादी <laughs> मैं शादी के बारे में नहीं बोल रही हूँ।
<laughs> अच्छा नहीं, और you are saying कि relationship को बेसिक से शुरू करो, आप सीधा एडवांस लेवल पे मत कूद जाओ।
हाँ, एग्जैक्टली बेसिक से शुरू करो। एग्जैक्टली यस, बेसिक लेवल से स्टार्ट करो कि आपको क्या जम रहा है, क्या नहीं जम रहा है। Try to understand about each other, आपकी कंपैटिबिलिटी क्या है।
क्या ये हर एज से शुरू हो सकता है? समझ लो कॉलेज के तो अ, जो relationships थे कैजुअल वो हो चुके हैं, बट कोई भी कंटिन्यू नहीं हुआ समझ लो आगे तक।
हम्म।
सो, अभी अगर उम्र हो चुकी है सोसाइटी के हिसाब से शादी की भी उम्र हो चुकी है, तो उस समय से भी मैं बेसिक से शुरू कर सकता हूँ कि मुझे अभी एडवांस relationship में जाना होगा डायरेक्टली?
हम्म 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 हम्म। हाँ, अभी बेसिक से अभी उसका तरीका अलग हो सकता है यहाँ पे। ओके, उसका तरीका क्या है कि you have to start, you might have to start dating.
यस। अच्छा,
ओके, अभी कभी कभी कुछ रिलेशन डेटिंग फेज में ही या फिर relationship फेज में ही फेल हो जाते हैं। ओके, क्यों हो जाते हैं?
कैसे?
क्योंकि डेटिंग फेज में ही लड़के ने लड़की को या फिर लड़की ने लड़के को कुछ नहीं नहीं सवाल नहीं, कुछ अ, गलत बातें बोल दी है जो लड़के को बाद में समझ में आई कि गलत है, मतलब उसने झूठ बोला है।
सवाल पूछ लिया। तो? हम्म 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 हम्म।
करेक्ट? तो relationship क्यों फेल होते हैं? झूठ बोलना, डिसऑनेस्टी। Correct?
या फिर सामने वाले की नज़र में हम अच्छा ही बनने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी बुराइयां सारी छुपा रहे हैं, which is also बाद में आपको लौट के आपके पास आ जाती है।
Exactly, yes, करेक्ट करेक्ट. और सी, सच्चाई कभी छुपती तो नहीं है, कभी ना कभी तो बाहर आने ही वाली है।
बाहर तो आएंगे ही, तो पहले से डर के क्या फ़ायदा।
तो इसमें पहले से ही बोलो दो ना कि ये मेरी सच्चाई है, आपको एक्सेप्ट हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है।
लेकिन कुछ ज़्यादा ही बुरी सच्चाई है तो लोग फिर उसको बोलते हैं यार बाद में पता चलेगा तो देख लेंगे। <laughs>
एग्जैक्टली यस। तो कभी कभी क्या होता है ना कि for example if you have, आपने ये ये डायलॉग तो बहुत लड़कियां लड़कियों से पता नहीं सुना होगा या नहीं, लेकिन हमने तो ये बहुत सुना है एज अ psycologist कि अ, सब मुझे ही छोड़ के चले जाते हैं, है ना? सब मुझे ही छोड़ के चले जाते हैं। क्यों छोड़ के चले जाते हैं? आपका बिहेवियर में कुछ तो टॉक्सिक ट्रेट रहेंगे, आपका बिहेवियर कुछ कहीं पे कुछ लोगों को खटकता होगा, इसके लिए आपको छोड़ छोड़ के जा रहे हैं ना।
तो वो सेल्फ एनालिसिस करने की ज़रूरत है क्या उसमें? क्या है इसमें कैसे करेंगे?
एग्जैक्टली yes. सो सेल्फ एनालिसिस के लिए आपको क्या करना है, एक तो आपको पिछले पास्ट एक्सपीरियंसेस को आपको रिवाइंड करके एक तो आपके दिमाग में सोचना पड़ेगा कि मेरे किस वजह से झगड़े होते थे, क्या रीज़न था।
हम्म हम्म। पर खुद को खुद की गलतियां थोड़ी ना दिखाई देती हैं।
नहीं देती, बट एटलीस्ट वो डायलॉग्स या फिर वो सिचुएशन सिनेरियोस तो समझ में आ सकते हैं।
तो फिर?
अगर नहीं दिखाई दे रही हैं तो there is always a way, that is go to a professional and take a help.
हाँ, या फ्रेंड्स एंड फैमिली से बात करनी चाहिए?
नहीं, ट्राई टू अवॉइड इट, क्योंकि क्या है कि फ्रेंड्स एंड फैमिली आपकी साइड लेंगे।
नहीं करनी चाहिए। आपकी ही साइड लेंगे, या तो आपके अपोज होंगे या तो अ, ये होंगे, कोई न्यूट्रल डिसीजन नहीं मिलेगा।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। सो अगर आपको थर्ड पर्सन का पर्सपेक्टिव जानना है, अगर आपको खुद को जानना है कि आपकी गलती क्या थी, Correct.
हम्म
So let's say for example, जैसे मैंने ये सेंटेंसेस बोला कि सब मुझे ही क्यों छोड़ के चले जाते हैं, तो we have seen in certain cases in our couple therapy sessions कि there are three types of behaviour.
हम्म Hmm
Okay, एक जो बिहेवियर होता है वो निगलेक्टेड होता है, ओके, ध्यान ही ध्यान ही नहीं देते, एक दूसरे के नीड्स के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं।
यानी एक दूसरे को आप ध्यान नहीं दे रहे हो। हम्म। करेक्ट।
एक जो बिहेवियर होता है वो बहुत ओवर इन्वॉल्व होता है, दूसरे को इंडिविजुअल स्पेस ही नहीं मिल रही है।
<laughs> एग्जैक्टली.
करेक्ट।
ओके.
तीसरा जो बिहेवियर होता है जो मैनिपुलेटिव होता है, Manipulative मतलब कि खुद की गलती ना मानना और दूसरे के ऊपर गलती थोप देना।
Manipulative as in? अच्छा हाँ, मैंने तो बोला ही था, या फिर हाँ।
ओके, हाँ एग्जैक्टली। सो ये जो तीन, ऐसे भी बहुत सारे पर्सनालिटी ट्रेट्स है, बट अगर वो बोले जाए तो हमारा वीडियो खत्म नहीं होगा।
<laughs> लंबा हो जाएगा। सो ये तीनों को थोड़ा थोड़ा डिस्क्राइब करते हैं क्योंकि ये दोनों तीनों ही चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट साउंड कर रही हैं।
एग्जैक्टली। हम्म, तो निग्लेक्शन मतलब क्या कि आप दोनों के जो बेयर मिनिमम नीड्स जो होती है relationship में वो क्या होती है, that is understanding, active listening, okay, basic responsibilities जो होती है as a girlfriend and boyfriend, कि एक दूसरे के एग्जैक्टली एक दूसरे के साथ रहना, एक दूसरे की तरफ ध्यान देना।
hmm. correct. हम्म हम्म। इंटीमेसी भी होती है। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कुछ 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 अभी अभी हमारे सेशंस में ऐसे भी सुनाई देता है कि तो पजेसिवस होत नहीं, कि he is not even getting possessive, वो पजेसिव ही नहीं हो रहा है, तो ये भी प्रॉब्लम।
मतलब अ, वो दोस्त के जैसे ही है तू तो।
हाँ एग्जैक्टली।
तो <laughs> ठीक है
तो ये भी लड़कियों को, कुछ लड़कियों को प्रॉब्लम होता है।
कि पॉजिटिव नहीं होना भी प्रॉब्लम है और होना भी प्रॉब्लम है।
एग्जैक्टली, ज़्यादा होना भी प्रॉब्लम है और कम नहीं होना ये भी प्रॉब्लम है।
हाँ, correct, I understood.
correct. So it कभी कभी पॉजिटिवनेस या फिर जेलेसी, अभी कुछ कुछ लोगों को अच्छा लगता है कि that that person my partner is giving me an importance, correct, लेकिन कुछ कुछ लोगों को नहीं अच्छा लगता।
So neglection. Hmm hmm hmm. तो ये जानेंगे कैसे कि अच्छा लगता है सामने वाले को कि नहीं लगता?
सो, उसके लिए आपको ट्रायल करना पड़ेगा।
<laughs> एन एरर करना है।
<laughs> ट्राई करना पड़ेगा कि आपको एक लेवल सेट करनी पड़ेगी कि मैं इस हद तक जेलस हो सकता हूँ।
अच्छा।
<laughs> ओके, I know ये थोड़ा बहुत ही मेजरमेंट के हिसाब से मैं बात कर रही हूँ, लेकिन uh, मैं इस हद तक मैं जेलस होना तो मैं कैसे जेलस होऊँगा कि लाइक फॉर एग्जांपल कहाँ हो, किसके साथ हो, क्यों वहाँ पे क्यों गए हो।
नहीं नहीं, समझ रहा हूँ मैं। <laughs> अच्छा हाँ वो, हाँ वो नहीं पूछ सकते।
हाँ एग्जैक्टली।
<laughs> वहीं तक ठीक था पहले वाला सवाल तक।
एग्जैक्टली दो सवाल तक ठीक था, लेकिन अगर आप इसके ऊपर भी बहुत सारे सवाल आ रहे हैं एग्जैक्टली
पूछ पे पूछते करोगे और बार बार पूछते रहोगे, then it is now sir के ऊपर से पानी जा रहा है।
कि एग्जैक्टली करेक्ट।
सो सामने वाले को वी कैन एक्चुअली ये ईजी होता है काफ़ी गेस करना, लेकिन हम जस्ट अपने मूड में रहते हैं, अपने ही बोले हाँ नहीं मैं सही हूँ, उस मूड में रहते हैं वो अपन वो देख नहीं पाते हैं।
हम्म एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो अभी करेक्ट, अभी एक्टिव लिसनिंग, अभी कुछ अभी तो मोबाइल आ चुका है, लेकिन हम हर एक कपल को यही बोलते हैं कि at least spend forty five minutes every day without using any electronics gadget.
सामने वाले की हिंट बहुत ईजीली मिलते हैं अपने को। हम्म।
क्यों?
क्यों?
क्वालिटी टाइम होता है।
हर एक का
क्वालिटी टाइम का डेफिनेशन मुझे जानना ही ज़रूरी है क्योंकि what is quality time exactly?
<laughs>
क्योंकि सामने वाले के मैंने भी डायलॉग सुना है क्वालिटी टाइम नहीं दे रहे। क्वालिटी मतलब क्या क्वालिटी मतलब कितना उसमें शहद डालना है क्या डालना है?
<laughs> नहीं, क्वालिटी टाइम मतलब वहाँ पे डिस्ट्रैक्शंस नहीं होने चाहिए कौन से भी।
एक दूसरे की आंखों में आके डाल के देखना है आपको।
हाँ, एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के।
या फिर मतलब एटलीस्ट साथ में बैठ के आपको एक दूसरे के लिए अवेलेबल रहना है।
एग्जैक्टली डिस्कस करेक्ट करेक्ट और जो भी आप बात सुन रहे हो वो एक्टिवली बात सुनना ज़रूरी है। एक्टिव लिसनिंग मतलब क्या?
हाँ मतलब सिर्फ सुन नहीं रहे हो आप समझ रहे हो उसके हिसाब से हाँ पार्टिसिपेट कर रहे हो एग्जैक्टली
पार्टिसिपेट भी कर रहे हो। तो ये बेसिक बेयर मिनिमम चीज़ है, करेक्ट?
करेक्ट करेक्ट करेक्ट
अगर आपको फॉर एग्जांपल दूसरों की बातें सुनना ही पसंद नहीं है या फिर आप वो जो कॉन्फ्लिक्ट जो हो रहा है या फिर for example on individual level पे भी कुछ कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, बोला जाए तो आपके वर्क में कुछ हो गया है या फिर आपके घर पे कुछ हो गया है, so you are not taking any initiatives to understanding my point of view, तो ये भी प्रॉब्लम होता है।
हम्म करेक्ट तो सॉल्व होना तो दूर की बात होगी।
एग्जैक्टली, तो ये भी प्रॉब्लम होती है कि my partner is not giving enough attention to my problems and my needs. So what is my need as a woman that he should listen to me.
Exactly listen to me first
Exactly. So ये बेसिक है।
correct understood
Similarly when it goes for a man as well, कुछ मैन अभी तो बोलने लगे हैं which is a really good thing, कुछ मैन बोलते नहीं हैं।
hmm क्या चीज़? तो मुझे ही पता चला है।
जो भी प्रॉब्लम्स <laughs> जो भी हाँ exactly correct.
अच्छा मैं मेरे प्रॉब्लम्स में शेयर करना शुरू कर दिया ऐसा। Have you seen this मतलब ऐसा होने लगा है क्या? अच्छा।
हाँ, कुछ कुछ couples में see whenever any couples come to us we just tell them कि आपने एक सेशन लिया है तो इसका मतलब ये नहीं कि कल से बदलाव शुरू होंगे।
हम्म
Relationship building is a process, you need you need to have a patience for that.
Hmm
So अगर आप थेरेपिस्ट के साथ काम करो relationship के लिए या फिर आप खुद, exactly it's a patience, सब पेशेंस का खेल है।
या एक दूसरे के साथ करो। करेक्ट और आपको मतलब एक बार से ही वो सॉर्ट आउट शायद नहीं भी हो। So you have to try again and again to sort it thing out.
Exactly, and you you might have to try different things as well with a different ways. Okay, अगर ये ट्राई नहीं हो रहा है तो चलो दूसरा वे क्या है वो निकालते हैं बैठ के।
वैसे तो आइडियल सिनेरियो तो यही है अगर दोनों ने ही इतना भी एक्सेप्ट कर लिया कि मुझे कुछ करने की ज़रूरत है तो ही आधे झगड़े सॉल्व हो जाते हैं।
हम्म एग्जैक्टली एफर्ट्स जो आज लोग बहुत एफर्ट्स डालना बिल्कुल पसंद नहीं करते, उनको सब थाली में परोस के चाहिए कि मुझे ऐसा बंदा चाहिए, बस ऐसा ही होना चाहिए।
एफ परोस के चाहिए। सब कुछ मेरे से मैच हो और कुछ भी उसमें खामियां ना हो।
एग्जैक्टली करेक्ट करेक्ट.
<laughs> सो आप तीसरी चीज़ एक बता रहे थे आपने तीन चीज़ें बताई थी।
Hmm
सो, वो तीसरी चीज़
ओवर इन्वॉल्वमेंट.
हाँ ओवर इन्वॉल्वमेंट उसके बारे में बताइए ना।
जैसे कि अभी फॉर एग्जांपल मेरे कुछ प्रॉब्लम्स है एज अ बॉयफ्रेंड और my boyfriend will ask me a certain questions, correct, but उसका ओवर इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है कि अगर मुझे फॉर एग्जांपल वर्क प्लेस पे तकलीफ हो रही है, so he will come at my work place.
correct Oh my God <laughs> ठीक है समझ गया।
Okay <laughs> हाँ,
सो ऑब्वियसली ये तो सुनने में ही गलत लग रहा है वैसे तो लेकिन yes I have seen that relationships के कुछ ज़्यादा ही इंडिविजुअल की लाइफ में आप बिल्कुल भी मतलब ऑब्वियसली जो यस यस
हम्म। ये तो एग्जाम्पल था वर्क प्लेस का, लेकिन इंडिविजुअल स्पेस ना देना इज ऑल्सो ओवर इन्वॉल्वमेंट, क्योंकि even if you both are staying together, आप दोनों का एक इंडिविजुअल स्पेस होना ज़रूरी है, क्योंकि you both are a different individuals, राइट?
पर ये समझेगा कैसे कि इस वक्त अ, अ, हमें स्पेस देनी है और इस वक्त नहीं देनी है? आपने थोड़ी देर पहले कहा क्वालिटी टाइम देना है और अब कह रहे हैं कि आपको स्पेस भी देना है, तो दोनों कब देना है एग्जैक्टली?
हम्म। करेक्ट, कब देना है, correct correct. You have ask a really good question कि जब आपका relationship स्टार्ट होता है ना, तब आप दोनों को एक दूसरे के profession के बारे में जानना भी उतना ही ज़रूरी है कि आप दोनों का profession क्या है, आप दोनों की पर्सनालिटी टाइप।
हम्म ओके अंडरस्टूड।
अभी पर्सनालिटी टाइप को तो ज़्यादा लोग नहीं इतना ध्यान देते, बट profession क्या है, at least that also you can understand.
हाँ हाँ। हाँ समझ में आ जाता है इजीली।
अगर फॉर एग्जांपल किसी का profession हमारे जैसा है, that is a psychologist where we have to meet, मतलब हमको many people, तो अगर कल को जाके मेरा बॉयफ्रेंड बोलेगा तू उसको ही तू why you are taking male clients, तू मेल क्लाइंट्स को क्यों बात कर रही है, तू क्या बात करती है, कैसे बात करती है, वो सब मुझे बता।
Many people yes. हाँ एग्जैक्टली हाँ हाँ
So that is called over involvement.
Correct correct. और वो क्योंकि सी आपका पार्ट ऑफ profession ही है मिलना, तो you can not avoid it.
Exactly, बातें करना।
Exactly. So I got this points. Now let's speak something about marriages, क्योंकि marriages भी आज की डेट में india में बहुत ज़्यादा divorce रेट्स भी दिख रहे हैं एंड अनसेटिस्फाइड couples भी दिख रहे हैं इन marriages.
हम्म हम्म हम्म
सो इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्या आती हैं उसके बारे में I want to know.
Correct. अभी ये जो प्रॉब्लम्स है वही प्रॉब्लम अगर बाद में भी कंटिन्यू होती है, कभी-कभी सेम प्रॉब्लम आ सकती है।
वो सेम प्रॉब्लम्स आ सकती हैं इसके अंदर। देर एनी यूनिक प्रॉब्लम्स जो सिर्फ marriages में होती हैं?
यस करेक्ट, यूनिक प्रॉब्लम अभी marriage बोला जाए तो उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले आती है, प्यार बाद में आ जाता है।
ऐसा क्यों?
क्योंकि marriages में two families are involved, correct, your needs, your profession, everything is involved, correct?
hmm मतलब जो था पूरा कॉकटेल बन चुका है,
एग्जैक्टली, कॉकटेल बन चुका है, you are right. सो कभी कभी ऐसा भी होता है ना कि अ, लोग प्यार को ही अ, पूरा मान लेते हैं।
मान लेते हैं उसकी वजह से शादी की है ये समझ ले लेते हैं।
Exactly, yes, but responsibility is a part of a love, okay?
okay
प्यार किया है, जैसे मैंने अभी कहा कि प्यार किया है, इसका मतलब ये नहीं कि आपके हस्बैंड अगर गलती कर रहा है तो उसको भी you have to support him.
शादी की है। हम्म हम्म हम्म
प्यार का मतलब ये नहीं है, ओके?
एग्जैक्टली।
आपको अगर प्यार किया है so you have to tell your husband कि हम ऐसा ऐसा कर सकते हैं, या फिर पति वाइफ जो भी है, what ever हुए, ये स्पाउस।
हाँ हाँ your spouse. हम्म
सो आप दोनों को एक दूसरे के साथ मिलजुलाव बन के रहना है।
हम्म
अब दूसरों की जो गलतियां हैं, कभी कभी होता है ना, मैं मैंने इसकी सारी गलतियां पेट में ले ली है, करेक्ट? आइडियली ऐसा नहीं, ऐसा हेल्दी एग्जैक्टली इतना भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए।
इतना भी कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं चाहिए था।
तो उसको हेल्दी कभी कभी relationship नहीं माना जाता, क्योंकि उसमें कोई कोई ना कोई स्पाउस तो अनहैप्पी रहने ही वाला है इन द relationship. सो उसमें से इनफिडेलिटी, चीटिंग, ये सारी चीज़ें फिर उभर के बाहर आ जाती हैं।
हाँ एग्जैक्टली। शक और बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं।
Exactly, correct.
So you are saying कि Responsibility comes first inside a marriage. So marriage के दो टाइप्स जो सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं, love marriages and arrange marriages.
Hmm.
So love marriages का पहले बात करता हूँ, उसमें तो uh, काफ़ी एक दूसरे के बारे में जानते हैं हम लोग, राइट?
हम्म।
सो love marriages क्यों फेल होते हैं?
समटाइम्स कभी कभी चीज़ें ऐसे भी होती हैं ना कि एक बार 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 चीज़ें हम कर रहे हैं, या फिर कभी कभी एक पर्सनालिटी ट्रेट्स भी होते हैं लोगों के कि जैसे हमने अभी ये डिस्कस किया इस आ, मतलब पहले कुछ क्वेश्चंस में कि आ, अगर आपकी कुछ कमियां हैं और अगर आप उसके ऊपर काम ही नहीं कर रहे हो, अगर वही चीज़ें बार बार दोहरा रही है, if there is no growth, yes, if there is no growth, तो भी love marriages fail होते हैं।
हम्म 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 काम नहीं करते हो। हम्म शादी के बाद भी।
कभी कभी इन सम केसेस ऐसे भी होता है ना, आपने ये भी सुना होता होगा कि शादी से पहले तो ये अच्छा था, शादी के बाद बदल गया।
अच्छा था। <laughs> शादी का तो ये तो बहुत बार सुना है, लेकिन इसका मतलब ये था क्या कि अ, शादी के पहले तुमको मालूम था कि सामने वाले में क्या कमियां हैं, लेकिन फिर भी आपने डिसीजन ले लिया शादी का, ये सोचकर कि शादी के बाद ये बदल जाएगा या जाएगी, तो इतना बड़ा अजम्पशन लिया ही क्यों?
हम्म। एग्जैक्टली, यस। प्यार, जो अंधा प्यार भी कभी कभी हम बोल सकते हैं।
अच्छा, प्यार। Yes, it somewhat relates to my previous question also कि uh, हर पॉजिटिव चीज़ को ही देखते रहना और नेगेटिव चीज़ को एकदम ही निगलेक्ट करना is not a good habit.
Exactly exactly. कभी कभी निगेटिव्स होना भी लाइफ में ज़रूरी है, इसमें इससे हमें रियलिटी चेक मिलता है।
और हाँ,
रियलिटी चेक रहना भी उतना ही ज़रूरी है। अगर वो रियलिटी चेक नहीं है तो शादी हो या कौन सा भी रिलेशन हो, कुछ भी हो, फेल होने वाला है।
सो love marriages के केस में अ, क्या पॉइंट पे आके आपको डिसीजन लेना है कि अभी इसके आगे शादी करनी है या नहीं करनी है? ऐसा कौन सा पॉइंट है जब सामने वाले को समझ में आ जाए हाँ अभी we are ready to get married या we are not get to get married, serious relationship भी है तो भी इसको ब्रेक कर देना चाहिए।
For example, there are two types of love marriages as well.
Okay,
Two types of in the sense, as you mention about this कि कब रेडी है और कब रेडी नहीं है, तो it has two types.
हाँ हाँ, yes yes yes, two types.
For example, जो कपल जो है, uh, अगर आप वो मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली तीनों अगर ठीक है, अगर इसमें से कुछ भी एक चीज़ कम है और वो दूसरा वाला पार्टनर उसको बैलेंस कर पा रहा है, सो अगर दोनों भी एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते हो, एग्जैक्टली, आप दोनों का कनेक्शन और बॉन्डिंग भी उतना बढ़ गया है, so it's a good to go ना, क्यों देरी कर रहे हो आप <laughs> दूसरे के लिए?
hmm तो वो जान चुके हैं। हम्म हम्म <laughs> यस, ठीक है, आप अभी प- प- परिवार वालों के हिसाब से बात कर रहे हो ऐसा लग रहा है। <laughs> ठीक है, सो दूसरा केस की बात करते हैं, जब अ, ऐसा लग रहा है कि नहीं यार सीरियस relationship ही ठीक था, शादी के लिए we think के सब कुछ सही नहीं है अभी तक,
करेक्ट। तो अभी कभी कभी ये भी होता है कि कभी कभी कुछ लड़कों को या फिर कुछ लड़कियों को शादी मतलब बहुत ही बर्डन लगता है।
बर्डन लगता है। यस, आपने कहा।
जैसे मैंने कहा कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाती है, कभी कभी कुछ चीज़ें पीछे छोड़नी पड़ती है, करेक्ट?
यस,
तो वो कुछ चीज़ें लोगों को अच्छा नहीं लगता, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना है वो लोगों को एग्जैक्टली यस, जो इजी पार्ट है वही करते हैं।
मतलब जो हार्ड पार्ट है वो रहने दो, अच्छा जो इजी पार्ट है वही करते हैं।
And that is also fine, क्योंकि हर किसी हर एक का इंडिविजुअल का नज़रिया अलग अलग होता है, इंडिविजुअल चॉइसेस होते हैं, करेक्ट।
चल हम्म लेकिन अ, मैं मेरा एक सवाल, एक मैं अपना सवाल पूछ लेता हूँ पहले।
बट कभी कभी ये हम्म, हाँ हाँ श्योर श्योर।
अ, इस केस में जब आपको ऐसा लग रहा है कि यार कुछ सीरियस, मतलब मैं तैयार नहीं हूँ उतना रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेने के लिए, तो क्या उसी relationship को थोड़ा और धक्का लगाना चाहिए, मतलब कंटिन्यू करते हैं अभी थोड़ा दिन और, एंड बाद में सोचेंगे कि शादी करनी कि नहीं, ये ये अच्छा डिसीजन होता है क्या?
हम्म सी, अगर आप दोनों भी उसके लिए रेडी हो then try to push it. इसके लिए बात करना भी उतनी अंडरस्टैंडिंग रख के बात करना भी उतना ही ज़रूरी है। तो आप बात कैसे कर सकते हो कि for example, this is an example कि लाइक सी, मैं ये शादी ये बहुत ही बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे लिए, ओके, तो मैं अभी तक उस चीज़ के लिए रेडी नहीं हूँ, तुझे क्या लगता है, can you please tell me the way, और can you please give me an assurance कि एटलीस्ट हम आगे जाके हमारा कुछ ना कुछ तो हो सकता है।
हाँ, एग्जाम्पल या हम्म हम्म हम्म
ये एक तरीका हो गया। कुछ लोग तो ऐसे ही होते हैं ना कि डायरेक्टली ना बोल देते हैं और तो टो टो तोड़ देते हैं।
ओके ओके <laughs> क्योंकि उनको किसी वैसे अगर आपको पता है कि शादी कभी ना कभी तो करनी है, किसी ना किसी के साथ तो करनी है, अगर इतना भी क्लैरिटी है आपको, देन शायद आपको देरी नहीं करनी चाहिए।
हम्म एग्जैक्टली एग्जैक्टली हम्म करेक्ट।
क्योंकि नहीं तो अ, बड़े बूढ़ों का अगर हम बात सुने या माता पिता की बात सुने तो वो हमेशा शादी के लिए ही हाँ बोलते हैं कि जितना जल्दी शादी कर लोगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि जब तक नौका में बैठोगे नहीं तब तक आपको पता नहीं चलेगा लहरें कितनी बढ़िया आएंगी।
हम्म हम्म करेक्ट, इतना अच्छा है। हम्म एग्जैक्टली
दूर से लहरों को देखने में कोई फ़ायदा नहीं है। <laughs> सो आपको पढ़ना होगा अंदर टू एक्सपीरियंस इट और टू नो कि नहीं इतना मुश्किल भी नहीं था शायद।
हम्म हम्म
सिर्फ दिमाग में अपने थॉट्स लाओगे अरे मुश्किल है मुश्किल है मुश्किल है, तो सब कुछ मुश्किल ही दिखाई देगा।
एग्जैक्टली करेक्ट।
सो मैं अरेंज marriages की अभी बात करना चाहता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
अरेंज marriages में अ, भी अ, ऐसा होता है कि दो टाइप्स को मैं इसमें भी डिवाइड कर देता हूँ।
हम्म
पहला तो है कि चट मंगनी पट ब्याह।
हम्म
जनरली क्या होता है कि शादी की उम्र हो चुकी है तो अब शादी करनी ही है, राइट?
एग्जैक्टली करेक्ट।
एंड कुछ कुछ ऐसा होते हैं कि अभी फैमिलीज अंडरस्टैंड अगर करती हैं तो कि सगाई कर देते हैं and they spend some time together, जैसे डेटिंग होती है वैसे, एंड उसके बाद फिर शादी होती है, मतलब थोड़ा सा डिस्टेंस बाद।
हम्म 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 करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
सो इन दोनों के बारे में अ, बताइए कि इन दोनों में अ, दोनों में प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा किस में आती है या नहीं किस में नहीं आती है?
सी, अभी ये भी इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफर करता है, ओके, हर एक के इंडिविजुअल की पर्सनालिटी अलग अलग है, करेक्ट।
हम्म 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 हम्म
चट मंगनी पट ब्याह में भी ऐसा ही होता है कि अगर दोनों भी समझदार है एक दूसरे के बारे में, फॉर एग्जाम्पल अभी शादी में पहले नई नई नवेली दुल्हन अगर वो एडजस्टमेंट के लिए रेडी है, कॉम्प्रोमाइजेस के लिए रेडी है, उसके कुछ चीज़ें करने के लिए रेडी है, then there is nothing wrong in it.
hmm
And similarly goes for that husband as well.
कि वो लड़की नहीं है मेरे घर में, so I have to exactly correct.
मेरे घर में आई है, मुझे उसको अटेंशन ज़्यादा देना होगा, सब कुछ करना होगा जो भी।
So if you are considering factors like you are not taking uh, granted for her, correct, you are not lying to her, you are just trying to be loyal and telling her each and not each and everything, but जो उसको पता रहना चाहिए एटलीस्ट वो, या relationship के बारे में पता होना चाहिए, you are giving everything to her. तो कभी कभी ये अरेंज marriages भी फुलफिल हो जाते हैं बहुत अच्छी तरीके से। ऐसा भी होता है ना कि अरेंज marriage के बाद वो दोनों फ्रेंड्स बनते हैं और फिर वो उनका प्यार स्टार्ट होता है।
फिर हाँ हाँ फिर वो love स्टोरी चालू होती है उनकी। लेकिन इससे ना ये साउंड बहुत ही ऐसा लग रहा है कि हर किसी का बस की बात नहीं है, क्योंकि इसके लिए दोनों को ही इक्वली मैच्योर होना पड़ेगा।
एग्जैक्टली करेक्ट। हाँ। यस.
इतने मैच्योर हो अगर तुम लोग तो ही आपके लिए चट मंगनी पट ब्याह is capable. अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है अपने ऊपर तो आपको ये वाला ऑप्शन तो चूज़ नहीं करना चाहिए।
Correct correct. Exactly correct.
What about then other thing जिसमें एक बार सगाई हो जाती है, जैसे रोका हो जाता है एंड फिर शादी के लिए समय दिया जाता है कि शादी हो जाएगी, उसके लिए तुम अपना मन बना लो अभी, उस केस में क्या प्रॉब्लम्स आने के चांसेस हैं?
हम्म। हम्म। मन बनाए लो, करेक्ट। अगर आपका एंगेजमेंट हो भी गया है so you have to understand either way कि प्रैक्टिकलिटी जो है वो भी आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है कि प्यार सब कुछ काफ़ी नहीं होता है, correct.
हम्म Obviously.
The thing is कि आप एक दूसरे के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए, करेक्ट।
हम्म हम्म
आप दूसरे के साथ बातें कीजिए, आप दूसरे के साथ जो नॉन वर्बल क्यूज़ है वो देखने की कोशिश कीजिए कि उच्छो- उसको क्या अच्छा लग रहा है, उसको क्या अच्छा नहीं लग रहा है। फॉर एग्जांपल मैं एक बात बताती हूँ कि अभी हमारे यहाँ पे एक कपल आते थे, मैं वो that lady used to be like तो ड्रेस कितनी छान है ना, मैंने लाइक कि वो ड्रेस कितना अच्छा है ना, so this is a hint.
हम्म <laughs> correct. क्यों कि मुझे वो चाहिए या एटलीस्ट मुझे पूछो तो सही मुझे चाहिए कि नहीं।
<laughs> Exactly. Exactly, at least पूछो तो सही, लेके मत दो बट एटलीस्ट पूछो।
हाँ, बहुत केसेस में क्या होता है फ्रॉम अ मैन्स पर्सपेक्टिव कभी कभार हिंट मिल भी जाता है, लेकिन because I don't have that budget maybe, या अभी मैं स्पेंड नहीं कर सकता, तो या फिर मैं अभी नहीं बताना चाह रहा, शायद हो सकता है बाद में अपन करेंगे, ये भी बोल नहीं सकता आदमी अगर पता भी चल रहा है तो।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब इस केस में वापस वो अनकही बातें रह जाती है एंड दोनों अपने अपने दिमाग में मन बना लेते हैं, अरे यार ये क्या सोच रहा होगा, वो क्या सोच रही होगी, वो बातें कभी भी क्लियर नहीं होती है।
एग्जैक्टली। हम्म। करेक्ट। सी अभी द थिंग इज कि यहाँ पे फिर अजम्पशंस एक दौड़ ले लेता है कि अजम्पशंस, तो अगर आपको लगता है कि उसको वो ड्रेस पसंद आई है, आपको लगता है ना, तो आप बोल दो कि आ, मुझे लगता है, मुझे दिखाई दे रहा है कि आपको वो ड्रेस अच्छी लगी है, but I am really sorry कि आज अभी तक मुझे उसका बजट नहीं है।
हाँ करेक्ट। हम्म हम्म
तो शायद वो ऐसे भी बोलेगी अरे मी तर तुला फक्त सांगितलं, दैट्स फाइन.
<laughs> ठीक है, वो तो ठीक है।
<laughs> Exactly exactly, that is right, yes.
इतनी भी चीज़ें एक्चुअली समझ में नहीं आती बहुत लोगों को कि बोलना सिर्फ बोलना कितना होता है और चाहिए तब बोलना कितना होता है, इतने नुएंसेस तो वो पता करने के लिए शायद आपको बहुत समय एक दूसरे के साथ बिताना पड़ता है।
Exactly, yes.
सो रोका वाला जो टाइम है या मंगनी वाला जो टाइम है शादी से पहले पहले तक, उसको किस तरह से हम निभाएं कि एक्चुअली शादी तक जाते जाते सब कुछ स, स, मतलब सॉर्ट हो जाए, घुल मिल जाए एक दूसरे में दोनों, ज़्यादा देना।
हम्म। टाइम, एक दूसरे को टाइम दो, एक दूसरे को एफर्ट्स डालो एक दूसरे के ऊपर। एफर्ट्स मतलब क्या, जैसे हमने अभी कहा ना कि अगर आप दोनों एक दूसरे के साथ मिल रहे हो, बाहर मिल रहे हो, घर पे मिल रहे हो, वॉट एवर इट इज़, आप आपके प्रॉब्लम्स बोले जा रहे हो, आप आपके बारे में बोले जा रहे हो, लेकिन relationship में क्या करना है वो नहीं बोल रहे हो।
हम्म हम्म हम्म।
तो relationship में आपको क्या चाहिए, what you can bring to the table, आपको आपके पार्टनर मतलब पार्टनर से क्या चाहिए, what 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 are your expectations from your partner.
तो ये सब बातें करनी चाहिए अपने को मंगी मंगनी के बाद।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली कि आप हम कैसे घर चला सकते हैं, ग्रोसरी के बारे में हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, मतलब
या तो फिर मतलब इतना फॉर्मल नहीं हो कि वो इनफॉर्मल हो ही सकता है, मतलब ऐसी बातें हैं कि हाँ यार मतलब अपन इतना कमा लेते हैं साथ में तो अपन ऐसे ऐसे कर लेंगे, प्लानिंग जैसा भी हो सकता है वो।
हाँ। एग्जैक्टली, अभी ये तो मैं एग्जैक्टली प्लानिंग जैसा भी ये हो सकता है, क्योंकि आइडियली प्लान करके ही सब कुछ करना चाहिए ऐसा।
एग्जैक्ट नहीं नहीं <laughs> नहीं नहीं चलो पहले कूद जाते हैं बाद में देखेंगे, ऐसा नहीं है।
<laughs> हाँ एग्जैक्टली, खुद तो फिर वो टेंशन आ जाता है, इरिटेशन आ जाता है, फिर फ्रस्ट्रेशन आ जाता है। और ये इरिटेशन, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन और प्रेशराइजेशन की वजह से ही कुछ relationships भी फेल होते हैं।
अ, रोका या मंगनी होने के बाद का जो टाइम होता है उसको जनरली ऐसा माना जाता है कि लिव इन जैसा नहीं माना जाता है उसको।
हम्म। हम्म।
इट इज़ लाइक कि हमारी सोसाइटी उसको अज्यूम करता है कि आप मिल सकते हो लेकिन साथ में रह नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
Now it is very thin line between both दोनों के बीच में।
Correct correct correct
लेकिन अगर आप साथ में रह नहीं सकते तो एक दूसरे को जानने के लिए आपको अलग से टाइम निकालना पड़ेगा।
करेक्ट
करेक्ट? क्योंकि मैं भी जॉब कर रहा हूँ, समझ लो सामने वाला भी जॉब कर रहा है, तो फिर आप मिलोगे उतने ही टाइम ना जितने टाइम आप फ्री रहते हो।
correct
करेक्ट?
that is right.
या फिर संडे के दिन या किसी छुट्टी के दिन या अलग से टाइम छुट्टी लेकर फिर आप मिल सकते हो। तो इस केस में तो बहुत ही कम मुलाकात हो गई।
हम्म।
तो इतने कम मुलाकात में आप सामने वाले को कैसे जज करोगे कि अब मैं शादी के लिए अभी हम तैयार हैं?
हम्म। आप जज कैसे करें, करेक्ट। हम्म हम्म हम्म।
लिव इन में तो आपको आम- सामने आम दिख रहा है कि ना कि क्या प्रॉब्लम्स है क्या नहीं है, डिसीजन लेना इट इज़ वेरी ईजी। तो ऐसा पता नहीं, मैं सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, आई एम जस्ट आस्किंग कि रोका के बाद भी साथ में रहने का कुछ रिवाज अ, होना चाहिए था क्या इंडियन फैमिली में भी?
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म। होना चाहिए आइडियली बोला जाए तो, क्योंकि क्या है ना कि हमारे india में there are various cultural diversifications, correct.
हम्म हम्म
कुछ कल्चर्स में होता है ना कि आज ही एंगेजमेंट है, कल शादी हो गई, करेक्ट, ऐसा होता है।
करेक्ट।
सो इट्स लाइक कि समटाइम्स वो लड़का और लड़की को द- मतलब वक्त ही नहीं मिलता एक दूसरे के साथ जानने का या फिर एक दूसरे के बारे में कुछ चीज़ें जानने का, करेक्ट।
हम्म
और इवन ऐसे केसेस भी हैं हमारे पास जो like after like after having a two babies, that औरत और whoever it is, like that person is you know suffering in that marriage and then they are divorced.
हम्म हम्म correct.
Okay,
So इतने समय तक वो अ, कर रहे थे क्योंकि वो जल्दी शादी हो चुकी थी।
they are just yes extending everything, extending कि बस हमारे रिलेटिव्स को बुरा नहीं लगना चाहिए, माँ बाप को बुरा नहीं लगना चाहिए, सोसाइटी को बुरा नहीं लगना चाहिए, इसलिए हम रह रहे हैं।
ठीक है, हो सकता है या सो पेरेंट्स को क्या अ, रास्ता अपनाना चाहिए इस केसेस में, अरेंज marriage के केसेस में?
सो, एक ध्यान रखो। मैं बस यही कहूँगी कि अगर आपको कौन सा भी लड़का या लड़की पसंद आई है, सी आप जैसे बैकग्राउंड वेरिफिकेशन करते हो कि इस लड़का या लड़की का बैकग्राउंड क्या है, see background when it comes to a past tense, okay, अभी वो लड़का कैसा है, अभी वो लड़का कैसे बिहेव कर रहा है, वो देखना भी उतना ही ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म। ओके, समझ गया।
ओके,
क्योंकि हो सकता है कुछ बुराइयां हो तो वो अच्छाइयों में कन्वर्ट हो चुकी हों, या कोई अच्छाई थी वो बुरी हो चुकी हो।
एग्जैक्टली, जैसे मैंने करेक्ट करेक्ट तो जैसे मैंने कहा ना कि आपको बस एफर्ट्स लेने हैं एक दूसरे के बारे में जानने के लिए और खुद के बारे में भी।
हम्म।
आपने फॉर एग्जांपल आपके कुछ इनसिक्योरिटीज़ है आपके खुद के मन में, ओके, और आपका ऐसा है कि आपने वो इनसिक्योरिटीज़ के बारे में कुछ किया ही नहीं है, बस मेरा पति या फिर मेरी जो पत्नी है, she'll make me happy, she'll make me fulfil, ऐसा नहीं होता है कभी।
हम्म। हम्म। Correct correct.
Okay, एग्जैक्टली.
one way तो relationship होते ही नहीं ऑब्वियसली।
और आप आपका जो बैगेजेस है, अगर आपका कोई कुछ भी, जैसे मैंने कहा background what ever it is, अगर आपके प्रीवियस रिलेशंस हो चुके हैं या फिर आपकी ज़बरदस्ती शादी हो गई है, मतलब घर वालों ने शादी करवाई दी है, या फिर इंटरकास्ट इश्यूज भी होते हैं, करेक्ट।
हाँ, करवा दी है, यस। हम्म।
तो कभी कभी क्या होता है ना, लड़के, हम लोग ने ऐसे भी देखा है कि लड़के घर वालों ने मनाई मना किया है, इसके लिए they try to get jump into a marriage just because they want to overcome with this feeling.
हम्म। Correct.
But ऐसा नहीं होता है, you have to overcome with the past baggage. आपको क्या है, आपके मन में क्या है, वो आपको इमोशंस के बारे में काम करना ज़रूरी है। आप पिछले relationship का बैगेज ये relationship में नहीं ला सकते।
हम्म। और पेरेंट्स जो हैं अ, बच्चों के जिनकी शादी आज हो रही है, वो I think they are not Gen Z obviously, वो तो मिलेनियल ही हैं, couples हैं, इनके पुराने थॉट्स हैं, उनकी पुरानी पद्धत से शादी हुई होगी।
हम्म हम्म
सो उनको अ, क्या अपने व्यवहार में या क्या अपने थॉट्स में परिवर्तन लाना चाहिए आज के जनरेशन के हिसाब से जिनकी आज शादी हो रही है, क्योंकि काफ़ी ज़माना बदल चुका है, राइट? एंड फिर तो उनको क्या सोचना चाहिए या फिर कैसे ट्रीट करना चाहिए दो अ, जनों के शादी के इसमें?
You are talking about Gen Z और right now और old people?
No, I I am saying कि for old people, they are parents, अगर वो ये देख रहे हैं वीडियो, सो उनके अ, अंदर अ, क्या ऐसा स्वभाव में बदलाव आना चाहिए अपने बच्चों की शादी की तरफ, ताकि वो ऐसा ना हो कि नहीं नहीं जज फटाफट शादी कर लो, हमने एक्सपीरियंस किया है मतलब सही है, और ऐसा भी ना हो कि नहीं तेरी मर्जी से शादी कर ले।
hmm हाँ, करेक्ट, हाँ, करेक्ट।
What is the right way?
जैसे हर नाता या फिर हर रिलेशन सेम नहीं होता है, वैसे हर शादियाँ भी सेम नहीं होती है।
हम्म हम्म।
अगर आपकी शादी अच्छी हुई, इसका मतलब ये नहीं कि आपके बेटी या बेटे का भी बेटे का भी शादी अच्छी हो सके, एंड वाइस वर्सा कि अगर आपकी शादी में अगर divorce हो चुका है, इसका मतलब ये नहीं कि आपके बच्चों का भी divorce ही होगा।
करेक्ट। हाँ हाँ हाँ, obviously obviously.
Correct.
Hmm
So it's like you shouldn't have to compare your marriage with your kids marriage, okay.
hmm
अभी आप यहाँ पे सवाल आते हैं, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो, आप कंपेयर क्यों नहीं कर सकते, वो तो मेरा ही बच्चा है ना, तो मेरे जैसे ही शादी होगी। नहीं, वो अगर आपका बच्चा है फिर भी उसकी एक अलग आइडेंटिटी है, उसके भी कुछ अलग ओपिनियंस है, उसके भी कुछ अलग वैल्यूज़ है उसकी लाइफ जीने का।
हम्म हम्म हम्म। हो सकता है।
ये पेरेंट्स को समझना ज़रूरी है।
ऐसा इनफैक्ट काफ़ी केसेस में होता है कि जैसे माँ बाप होते हैं वैसे बच्चा जनरली निकल भी सकता है और नहीं भी निकल सकता है।
एग्जैक्टली,
एंड उस केस में और जनरेशन का गैप भी तो कितना है, मतलब मिनिमम पच्चीस साल का तो गैप हो गई आपके उम्र में और आपके बच्चों की उम्र में।
करेक्ट।
तो इस केस में आपको ये भी देखना है कि टाइम फ्रेम बहुत ज़्यादा है।
और ऑप्शंस भी ज़्यादा है।
हाँ, ऑप्शंस भी ज़्यादा है।
<laughs> करेक्ट, क्योंकि आपने अगर शादी देखी है तो आपने कहीं ना कहीं पे तो आपका वो रिज्यूम डाल के ही देखी है ना।
एग्जैक्टली।
रिज्यूम मतलब इट्स लाइक योर प्रोफाइल या बायोडेटा, तो वही है।
हाँ हाँ, बायोडेटा या सो मैं अभी बायोडेटा से याद आया मुझे कि ये जो ऑनलाइन मैट्रिमोनियल साइट्स होती हैं, इसके ऊपर देख के लोग अरेंज marriages कर रहे हैं काफ़ी सारे लोग, इसमें भी तो प्रॉब्लम्स आती ही आती हैं। और इतना कम जानने के बाद क्या हम शादी करना सही भी है क्या?
कभी कभी क्या होता है ना, आई हैव सीन सर्टन जो मैट्रिमोनियल साइट्स है, they give a compatibility form, मतलब आपकी जो क्या पसंद है ना पसंद है वो आप you have to fill that form, और उसी के ही हिसाब से आ, मतलब मुझे वैसा लड़का दिखाई देगा।
ओके। हम्म। करेक्ट।
ऐसे देर आर सर्टन ऐप्स और देर आर सर्टन साइट्स की आपको वो फॉर्म भरवाते हैं।
साइट के, हाँ। हम्म।
सो, उसमें कंपैटिबिलिटी इश्यूज कभी कभी बहुत चांसेस कम है इतना आने का, बट अगर जो जो भी आते हैं विच मीन्स कि लाइक अगर वो डिसीजन ले रहे हो बहुत ही घाई घाई करके डिसीजन ले रहे हो, चलो शादी हो गया अभी अच्छा हो गया।
करेक्ट करेक्ट। हम्म। हाँ हाँ।
अगर फिर भी अगर आपकी कंपैटिबिलिटी अच्छी है फिर भी जो सोशल मीडिया पे दिखता है उसके ऊपर मत जाओ। सोशल मीडिया पे वन परसेंट तक दिखता है, उसके पीछे की कहानी भी अलग हो सकती है।
हम्म।
For example you have seen on YouTube कि बहुत सारे कपल है who are doing YouTube, correct, यस.
correct, yes, साथ में कर रहे हैं।
सो उनके डेली रूटीन में क्या होता है, कौन खाना बनाता है, कौन घर की देखभाल देखता है, वो सब बनाते हैं, करेक्ट।
करेक्ट करेक्ट।
मैं ये नहीं बोल रही कि वो गलत कर रहे हैं, ओके, बट वो आप जो वो देख रहे हो that is only just one percent.
हम्म। Exactly, और हो सकता है कैमरा के सामने वो अलग भी पेश आ रहे हों।
एग्जैक्टली, उसके पीछे की कहानी क्या है, मतलब अगर आपको वो relationship सस्टेन करना है उसके लिए उसने कितना घिसा हुआ, मतलब कितनी मेहनत की है वो आपको नहीं पता।
हम्म। सो ये ऑनलाइन मैट्रिमोनियल साइट्स के कंपैरिजन में एक्चुअल मिलना, कंपैटिबिलिटी चेक करना वो ज़्यादा सही है कि ये ज़्यादा अच्छा।
हम्म वो भी ज़रूरी है, ज़रूरी है, अलोंग विद दैट वो भी ज़रूरी है। आपका अपने फॉर्म तो भरा हुआ है ही already, but at the same time आप मिलो, आप बात करो, आपको what you can bring to the table, आपको क्या एक्सपेक्टेशंस है वो बंदे से।
हम्म हम्म।
एट द सेम टाइम अभी हमारे नॉन वर्बल क्यूज़ भी होते ही है ना, नॉन वर्बल क्यूज़ से भी पता चलता है कि अगर आप बाहर कहीं पे मिले हो तो बाहर कैसे बिहेव कर रहा है, अगर आप कहीं पे इंडोर मिले हो the how he or she is behaving inside.
हम्म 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 हम्म। लेकिन उस उस केस में जज बहुत ज़्यादा करना चाहिए हमें या कम करना चाहिए? क्योंकि फर्स्ट टाइम मिल रहे हैं, हो सकता है सामने वाला नर्वस भी हो या हो सकता है सामने वाला एक्चुअली जो उसकी नेगेटिव हैबिट्स है वो सच में दिख रही है मुझे।
Hmm.
तो ऐसे जज कैसे करें पहली मुलाकात में?
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो यही बोलूँगी कि जो जिस किसी ने ये कहा है ना, first impression is a last impression, I don't believe, I mean personally I don't believe in this sentence.
hmm Correct.
Okay, अब मैं बस पर्सनल ओपिनियन दे रही हूँ, कोई ऐसा ऑफेंड मत होना।
नहीं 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 कोई ऑफेंड नहीं होगा।
हाँ <laughs> okay, so the thing is कि यस यू आर राइट कि ऐसा होता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स कि there are few guys और there are few girls who are really body conscious और सेल्फ कॉन्शियस कि मैं कैसे दिख रहा हूँ, अच्छा दिख रहा हूँ या नहीं दिख रहा हूँ, अगर मैंने कुछ बोल दिया तो मुझे जज तो नहीं करे, वो उनके भी उनके भी वो अजम्पशंस में रहते हैं।
<laughs> आप बताइए। हम्म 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 एग्जैक्टली Correct correct yes.
Correct. So in this sense I मैं बस यही सजेस्ट करूँगी कि you have to meet oftenly. एक एक बार मिल, हाँ एग्जैक्टली।
एक मीटिंग में तो कभी भी जज मत करो आप।
और मैं तो यही कहूँगी कि अगर आप किसी भी ऐप से जा रहे हो ना या फिर किसी भी ऐप से अगर आप बात कर रहे हो, हमने ये भी देखा है कि अगर आप डेटिंग ऐप से बात कर रहे हो या फिर मैट्रिमोनियल ऐप से बात कर रहे हो तो आज ने आज आपने बात की, कल जाके मिल लिए, ऐसा नहीं होना चाहिए आइडियली।
हम्म अच्छा। क्यों अगर आपको ऐसा फील आ रहा है कि नहीं यार मिलना तो चाहिए एक बार, बिना मिले नहीं समझ में आ रहा है, तो नहीं मिल सकते क्या?
एज आई सेड पेशेंस, जो जितना आप पेशेंस रखोगे उतना वो relationship में स्पार्क जिंदा रहेगा।
अच्छा।
अगर आप चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी करना चाहोगे तो मैं बस यही कहूँगी कि आप वो स्पार्क भी बुझा रहे हो और एक दूसरे को जान भी नहीं पा रहे हो, एक दूसरे को जानने का वक्त भी नहीं दे रहे हो।
हम्म So don't hurry up in anything.
Exactly
हाँ, इट इज़ नॉट अबाउट कि एक दिन बाद नहीं मिल सकते, इट इज़ लाइक कि जल्दबाजी मत करो। हाँ।
exactly, it's like take your time, one week, two weeks, two weeks के टू वीक्स तक आप बात कीजिए, ठीक है, आप उसके रूटीन जानने की कोशिश कीजिए कि क्या है उसका रूटीन, कहाँ काम कर।
हम्म करेक्ट। ताकि आपके पास सवाल भी तो हो नेक्स्ट मीटिंग में कुछ पूछने लायक। पहले मीटिंग में तो हो सकता है आपके पास कुछ सवाल ही ना हो।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
हम्म हम्म सो अभी हम अ, बात करते हैं कि अ, शादियां हो जाती हैं, उसके बाद भी relationships बहुत ज़्यादा फेल होने लग जाते हैं या फिर ख़तरे में हो जाते हैं।
हम्म
divorce रेट्स भी india में बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं एंड divorce तक की सिनेरियो बहुत लोगों की आ भी चुकी है कि अभी वो सोच रहे हैं नहीं अभी हम साथ में नहीं रह सकते हैं।
hmm
ये वाले जो सिनेरियोज हैं ये बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं कपल के लिए भी, उनके फैमिलीज़ के लिए भी इतना ज़्यादा टेंशन का माहौल होता है सबके घर पे।
hmm
सो, ऐसे केसेस क्या हैं पहले तो वो समझते हैं एंड देन उसके ऊपर सॉल्यूशंस कुछ हैं तो बात कर सकते हैं।
Yes, I would like to give answer to this question of yours, but I would like to add one more point in our previous point ये भी है कि अगर आप जब तक चैट्स पे बात करोगे तो you will understand the vibe and the personality of the human being कि आप वो बंदा चैट पे कैसा है और रियल लाइफ में कैसा है, उसके चैट में क्या सेंटेंसेस आ रहे हैं और रियल लाइफ में क्या नॉन वर्बल वर्बल क्यूज आ रहे हैं।
हम्म। Correct. हम्म करेक्ट।
सो वो मिला के आपको जज करना है।
Correct, understood.
So when it comes to now divorces, okay, see divorces कहाँ और क्यों जाता है, जस्ट बिकॉज और दोनों भी एक पॉइंट तक सस्टेन नहीं कर पा रहे हैं relationship, करेक्ट?
हाँ हाँ। करेक्ट।
कहीं ना कहीं पे तो दोनों भी, दोनों की बहुत सारी कमियां जो है वो बहुत ही उभर उभर के बाहर आ रही है।
<laughs> Okay.
करेक्ट? इसके लिए कहीं ना कहीं पे तो दोनों ने ये डिसीजन लिया है।
करेक्ट। सो ये जो कमियां हैं, मतलब इट इज़ हो सकता है कमियां हो या हो सकता है कि
ओके, या फिर सिचुएशन ऐसी हो कि उनको हैंडल नहीं हो पा रहा हो।
हम्म हम्म तो क्या सिचुएशंस हो सकते हैं, कुछ एग्जांपल्स के साथ डिस्कस करते हैं ताकि अ, अगर किसी के साथ ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो हो सकता है उनको अपना अ, ये अच्छा डिसीजन लेने के में हेल्प मिल जाए।
For example there are, as I mention कि खुद का सेल्फ एनालिसिस, जैसे कि अगर आपके कौन से भी चाइल्डहुड ट्रॉमास है, चाइल्डहुड ट्रॉमास की वजह से आपके <clears throat> एडल्ट पर्सनालिटी में कुछ चेंजेस आ गए हैं, तो अगर आपके वो इनसिक्योरिटीज़ है, वो इनसिक्योरिटीज़ आप आपके पार्टनर के ऊपर एक चिड़चिड़ापन के रूप से आप डाल रहे हो बार बार।
हम्म हम्म तो आपको उस पर ध्यान देना चाहिए कि उसको कम कर रहे हैं।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। दूसरी चीज़ ये है कि फाइनेंशियल इश्यूज, करेक्ट?
हम्म हम्म
आपने तो पहले ये बोला था, फिर बाद में आप पलट कैसे गए, करेक्ट?
करेक्ट। और तू शादी से पहले ही बोली थी तू जॉब करेगी, उसके हिसाब से मैं डिसीजंस बना रहा था, और अभी तुम चाह रही हो कि नहीं मेरे को घर पे रहना है, तो वो नहीं चल सकता।
एग्जैक्टली, यस, एग्जैक्टली, तो वो नहीं चल सकता।
हम्म एंड
तीसरी चीज़ ये है कि lack of understanding towards each other, ये तो बहुत ही बेयर मिनिमम है, जिसके वजह से भी, हाँ, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
हाँ ठीक है, पर होते ही हैं, जैसे चट मंगनी पट ब्याह में भी हो सकता है। <laughs>
जैसे कि फॉर एग्जांपल अंडरस्टैंडिंग के लिए टाइम एंड एफर्ट्स नहीं मिल मिल रहे हैं, तो टाइम एंड एफर्ट्स पता ही नहीं है दोनों को कि कैसे डालना है।
हम्म सो अगर एक दूसरे को समय नहीं दे रहे हो शादी होने के बाद भी, तो भी चांसेस है कि वो एकदम ही क्रूशियल स्टेज पे आ जाता है वो relationship.
हम्म एग्जैक्टली, नॉट नेसेसरी. अभी एक मैं एक एग्जांपल देती हूँ। कल ही मैं अपने कलीग के साथ बात कर रही थी and she told, she said this beautiful example कि लाइक अभी अंकल और आंटी है, दोनों के भी अरेंज marriage ही हो चुके हैं, बट वो जो अंकल है उनको चार साल तक बाहर रहना पड़ता था दुबई में, just because he is a driver of a particular king, you know how Dubai, yes.
हम्म okay. हाँ हाँ, अंडरस्टूड, समझ गया समझ गया।
सो उन वो चार साल के बाद ही आते थे तीन महीने के लिए वो भी, और then exactly exactly yes that's right.
करेक्ट, जैसे आर्मी और इसमें भी तो होता ही है अब। हम्म
So आपको एक दूसरे का profession जानना भी उतना ही ज़रूरी है। तो अभी क्या बोला वो कलीग ने मेरे कि अभी वो तो है ना रिटायर हो चुके हैं, अभी वो तो घर पे है, तो हमारी शादी एक नई तरीके का मोड़ ले रही है कि हम दोनों एक दूसरे के बारे में और जानने लगे हैं।
जी जी। हाँ हाँ। एक दूसरे को
Even at this age हम दूसरे के हम एक दूसरे के बारे में और जानने लगे हैं, परखने लगे हैं, अंडरस्टैंडिंग करने लगे हैं।
हम्म हम्म।
कभी कभी झगड़े होते हैं, कभी कभी हंसी मजाक भी होता है।
ये तो आप इसको पॉजिटिव साइड से एक एक आपका एग्जांपल है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा केसेस में नेगेटिव भी होता है कि अगर आ, आप ऐसे बहुत ही दूर रहते हैं लंबे समय तक एक दूसरे से तो भी चांस ऑफ चीटिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
Exactly बता रही हूँ। करेक्ट। यस। टॉलरेंस लेवल नहीं होता।
टॉलरेंस है हाँ। और एक बार वापस आप साथ में मिलने वापस लग रह जाओ, जैसे आपके केस में तो रिटायर होने के बाद वो अच्छे से जी रहे थे, लेकिन हो सकता है मिलने के बाद आप एक दूसरे को सहन ही नहीं कर सकते क्योंकि आपको आदत पड़ चुकी है दूर रहने की।
हम्म। हम्म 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 हम्म। एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो ऐसे सी एज आई मेंशन कि इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, तो ऐसे हो सकता है, यस नो डाउट।
हम्म
तब जल्दी से divorce का डिसीजन लेना है क्या, या उसके पहले you have to try?
<laughs> नहीं, divorce तो एक तो बहुत ही गंभीर साउंड भी करता है क्योंकि हम
कभी कभी yes, I am sorry to interrupt, कभी कभी गंभीर साउंड करता है, बट कभी कभी अगर divorce, for example we have this case कि अ, मतलब ये जो पति पत्नी है वो बहुत सालों से एक साथ रह रहे हैं and that both the childrens are seeing the abuses from the husband to his to his wife from their childhood.
हम्म हम्म hmm hmm Correct.
Okay, और they they both are not staying together, they both are staying separated without divorce.
अच्छा, करेक्ट।
तो अभी इस केस में divorce होना सही बात है, क्योंकि वो दोनों को ब, दोनों बच्चे भी सफ़र कर रहे हैं ना, जस्ट because कि ये पति का टॉलरेंस लेवल इतना नहीं है to handle the pay to handle a particular situation.
हम्म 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 हम्म
अगर वो पति के घर में या फिर वो पति के ऑफिस में कुछ भी या अनबड़न या फिर कुछ भी हो गया तो वो घर पे आके निकल रहा है उसका गुस्सा, और वो पत्नी के ऊपर जा रहा है।
हम्म करेक्ट करेक्ट।
सो ये जो डोमेस्टिक वायलेंस है, अगर ये डोमेस्टिक वायलेंस ज़्यादा हो रहा है और वो बच्चे भी देख रहे हैं, बच्चों के ऊपर गलत असर हो रहा है, तो कभी कभी divorce लेना is a good option I feel.
हम्म हम्म हम्म। हाँ, मैं ये कह रहा था कि divorce साउंड बहुत ज़्यादा गंभीर करता है, यानी कि ऐसा लग रहा है कि बहुत भारी वर्ड है, इसको टैबू जैसा माना जाता है कि नाम भी नहीं लेना चाहिए हमको अ, अपने फैमिली में तो बिल्कुल भी नहीं, फ्रेंड्स में भी बोलते हैं अरे क्या बात कर रहा है, मतलब इट इज़ लाइक कि कोई क्राइम करने जैसा हो जाता है वो, कि तुम सोच भी कैसे सकते हो ऐसा।
Yes, you are right. Hmm. Hmm. Hmm.
ए, शादी करना जितना एंजॉइंग माना जाता है, divorce लेना उतना ही मातम जैसा माना जाता है इंडियन सोसाइटी में।
Correct. Yes.
सो इस जैसे आपने एग्जांपल दिया ही कि डोमेस्टिक वायलेंस के केस में अ, हो सकता है divorce is a very good thing to do, लेकिन कोई ऐसा और स्पेसिफिक केस है जहाँ पे अलग होना इज़ रियली गुड या अच्छा डिसीजन हो सकता है डोमेस्टिक वायलेंस के अलावा?
Hmm. Hmm. एक दूसरे एक दूसरे के साथ बोर हो गए।
सच में?
<laughs> हाँ।
ऐसे तो बोर होते ही हैं सब लोग।
एग्जैक्टली।
<laughs> मतलब
बट यही है कि अभी otherwise there is no reason as such कि आइडियली मेजर ऐसा कुछ रीज़न नहीं है।
अच्छा। हाँ हाँ।
कभी कभी couples ऐसे भी होते हैं कि बोर हो जाते हैं एक दूसरे के साथ, so they want something new in their life, या फिर कुछ ना कुछ रीजंस ऐसे भी होते हैं कि ये लोग एक दूसरे को टाइम नहीं दे पा रहे हैं, एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं।
हम्म हम्म
At the age of thirteen years of marriage as well वो एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं।
hmm
सो yes exactly
तो टाइम वेस्ट करके फ़ायदा नहीं है। ये भले sound भले कॉन्ट्राडिक्टरी कर रहा होगा इंडियन सोसाइटी के हिसाब से, बट हमारे अ, जो एंशंट किताबें हैं उनमें भी ऐसा लिखा है कि there are four stages of life.
hmm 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 hmm
So एक बचपन होता है जिसमें आपको पढ़ाई लिखाई करके आपको युवा अवस्था तक आना होता है, एंड then उसके बाद अ, आपका गृहस्थ जो है वो अ, आता है लाइफ का सिचुएशन।
hmm hmm hmm
गृहस्थ लाइफ में आपको जो कुदरत ने आपको जिसके लिए भेजा है वो आपको रिप्रोडक्शन करके अपना फैमिली बढ़ाना होता है।
hmm hmm hmm
एंड then again जो युवा अवस्था में आप ब्रह्मचार्य का पालन करते थे, वही गृह अवस्था के बाद वापस आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, जस्ट कि अभी हमने अपना दायित्व निभा दिया इस अर्थ पे आके अपना, and now it's time to dedicate our time to nature and God may be.
hmm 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 correct correct
ये अपने ग्रंथों में भी कहीं ना कहीं डिस्कस किया जाता है।
hmm hmm hmm
सो, आप जो पॉइंट कह रहे हैं उससे वो काफ़ी रिजोनेट कर रहा है कि हो सकता है बोर होना एक जस्ट हम एक टर्मिनोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, इट इज़ लाइक कि आपने अपना दायित्व निभा चुके हैं। हम्म।
exactly you both are enough अभी बस हो गया now we should stop somewhere so इसके बट आइडियली अगर मैं बस यही कहूँगी कि ये पहले के ज़माने में होता था जो आप बोल रहे हैं बट अभी जनरेशन बहुत ही चेंज हो चुका है करेक्ट कुछ लोग शादी इसके लिए करते हैं कि उनको बुढ़ापे में सहारा चाहिए अकेला नहीं रहना है।
hmm. हम्म। हम्म। बुढ़ापे में सहारा चाहिए। यस,
कुछ लोग शादी इसके लिए करते हैं just because they want to get married कुछ लोग शादी इसके लिए करते हैं कि जैसे आपने कहा कि आपने बस एक सर्टन पीरियड तक ब्रह्मचारी रहे फिर दुनियादारी की and then again you are a brahmachari.
it is an experience that you want to have, वरना करोगे क्या इतना चाह, मतलब ब्रह्मचार्य होकर करना भी क्या है आपको।
Yes. Exactly so yes at the time of old age ये बहुत ही अच्छी एक्टिविटी भी हो सकती है कि आप लाइफ के अलग पहलू भी एट that as explore कर रहे हो।
hmm. बट उनके लिए नहीं, जो दोनों कपल चाह रहे हो तभी।
हाँ।
अगर दोनों में से एक भी बंदा चाह रहा है कि नहीं बुढ़ापे का सहारा होना है हमें एक दूसरे का, तो it is not a good decision may be ऐसे समय पे।
Yes. Correct करेक्ट करेक्ट सो वही तो एक बेस वही पे आता है ना that is when you are getting married <laughs> कि आपको क्या चाहिए शादी करना है यस एग्जैक्टली या फिर सोसाइटी के प्रेशर से आके शादी करे जस्ट बिकॉज मेरे दोस्त शादी कर रहे हैं तो मैं भी शादी करूंगा क्योंकि मुझे अकेला नहीं रहना है।
<laughs> कि किस वजह से आप रीज़न से आप शादी करना चाह रहे हो, ये क्लैरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। That is actually point, good point. सोसाइटी का प्रेशर तो एक अलग ही लेवल पे है। इनफैक्ट सब लोग जानते हैं जो अगर वीडियो देख रहे हैं कि सोसाइटी का प्रेशर तो है ही, एग्जिस्ट करता ही है, बट उसको केटर कैसे किया जाए।
हम्म
समझ मेरा अगर कुछ अगेंस्ट डिसीजन है सोसाइटी के, uh, मैं कुछ अलग सोचता हूँ या सोचती हूँ, तो मैं अ, अलग राह पे कैसे जाऊँ?
हम्म
अलग राह पे जाना is like almost banning the society.
Correct.
तो उनको रहना तो सोसाइटी के अंदर ही है, तो फिर कैसे केटर किया जाए अगर मेरा कुछ अलग ही सोचना है तो शादी के बारे में।
See, it's not necessary that you are un- entirely banning your society. You are taking a stand for yourself.
hmm.
आप खुद के लिए एक स्टैंड क्रिएट कर रहे हो कि सिर्फ शादी सब कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म।
ओके, शादी के अलावा भी बहुत बड़ी दुनिया है।
<laughs> अगर ये ये कोई अ, मिलेनियल कपल देख रहा होगा तो बोलेगा ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता, शादी ही है सब कुछ।
हाँ ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे नहीं हो सकता।
<laughs> वरना करना क्या तुमको।
एग्जैक्टली बट एग्जैक्टली बट ऐसा नहीं है, शादी के अलावा भी आप शादी में रहकर भी बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, शादी के शादी में न रहकर भी आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो।
अल्लाह हाँ, के भी
बस एक शादी एक सोसाइटल रूल बनाया गया है कि when you are at certain age you have to हाँ।
हम्म तो कर लेनी चाहिए, क्योंकि हमने ट्राई एंड एरर किया है, बहुत साधुओं ने शायद ब्रह्मचार्य ज़िंदगी भर भी करके देख लिया है, उनको वैसे भी कुछ मतलब जो अचीव होना था वो थोड़े सालों में अचीव हो गया, वो आप बाद में भी कर सकते हो।
Exactly. yes.
अभी जो जवानी का एज है तुम्हारा जिसमें यू आर फर्टाइल इनफ, तो आपको शादी करके रिप्रोडक्शन कर लेना चाहिए।
Exactly so there are certain examples as well कि जैसे आपने कहा कि ये एक एग्जाम्पल है, दूसरा एग्जाम्पल ये है कि किसी को बूढ़ा, कुछ लोग सिर्फ शादी करते हैं जो उनको बच्चे भी नहीं चाहिए, बस they are getting married.
हम्म करेक्ट। हम्म Yes यस ऐसे भी हैं, कम है लेकिन है तो सही, हंड्रेड परसेंट।
ऐसे भी couples होते हैं। है, करेक्ट। कुछ लोग नहीं करते because they don't want to get, they feel that कि वो लोग, उन लोग को ऐसा लगता है कि they are not ready enough और they are, they don't even want to get married just because societal pressure.
हम्म
और सिर्फ सोसाइटी ने एक marriage एक फंडा डाला है, इट्स नॉट नेसेसरी.
हम्म
वो आपकी चॉइस होनी चाहिए कि अगर आपको सच में शादी करनी है या नहीं करनी है। बस एक सोसाइटी ने डाला है ना कि जैसे आपने कहा कि आप एक पर्टिकुलर उम्र के हो गए, शादी कर लो, बच्चे पैदा करो और फिर वहाँ पे चले जाओ।
हम्म हम्म
इट्स नॉट नेसेसरी.
हम्म हम्म आई अंडरस्टैंड आई अंडरस्टैंड क्यों ऐसा कहा जाता होगा कि आ, हमने हमारे पास एग्जाम्पल्स होते हैं बहुत सारे कि उसको चालीस की उम्र में रियलाइज़ हुआ कि यार मेरी फैमिली होती तो अच्छा था, अब मेरा शरीर कमज़ोर होने लग चुका है, now मुझे बुढ़ापे का सहारा चाहिए अचानक से, नाउ अचानक से you can not get married.
अगर आपको हम्म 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 yes yes you are totally right. Correct correct correct
आपको अपना कंपेटेबल वाला एज का ना लड़की मिलेगी, लड़की तो बोल ही नहीं सकते उस एज में, लेकिन ना औरत मिलेगी ना आदमी मिलेगा।
करेक्ट.
तो फिर उस केस में डिसीजन लेने से अच्छा मैं अभी बोल रहा हूँ कि बच्चों अभी शादी कर लो, क्योंकि हमको मालूम है कि इसके आगे क्या क्या हो सकता है।
हम्म हाँ हाँ करेक्ट.
वो केस से देखा जाए तो I think it is a good decision.
But at some point, there are few couple who are getting married at the age of 40 or 45 years old.
हाँ ठीक है, मतलब सी कुछ डॉक्टर्स कहते हैं कि एक फर्टिलिटी का अगर आप तीस पैंतीस की उम्र के बाद आप प्लान कर रहे हो तो फिर वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, बट मॉडर्न टेक्नोलॉजी के हिसाब से you can become parent.
Yes. हाँ. कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। यस सो जैसे मैंने कहा कि अगर आपको सिर्फ शादी बच्चे पैदा करने के लिए करनी है देन don't हाँ अगर आपको शादी खुद के लिए करनी है देन गो फॉर इट.
हाँ तो फिर हाँ,
बच्चे के बाद में भी कर सकते हैं ना।
या फिर बच्चों के लिए भी करनी है तो आप पहले भी डिसीजन ले सकते हो, आप इक्कीस के साल में भी शादी कर ही सकते हो जो गवर्नमेंट अलाउ करता है आपको।
Exactly exactly एग्जैक्टली. सो यही है कि शादी एक बहुत खूबसूरत नाता है, मैं ये नहीं बोलूँगी, बट बस सिर्फ और सिर्फ सोसाइटी के प्रेशर में आके कुछ नहीं करना चाहिए।
हम्म हम्म
जस्ट बिकॉज मेरे फ्रेंड्स ने शादी कर ली, मैं अभी अकेला हो गया हूँ, या फिर सारे वो अपने पति पत्नियों के साथ घूम रहे हैं, मेरे साथ अभी कोई टाइम नहीं स्पेंड कर रहा है।
हम्म। यस, ऑड मैन आउट हो जाते हैं।
एग्जैक्टली। या फिर हम खुद को ही लेफ्ट आउट फील कराते हैं। सो इसके लिए आप शादी मत कीजिए।
हम्म हम्म।
आपको क्या लगता है मन से, आपको क्या चाहिए?
जैसे हम अपना करियर प्लान करते हैं, जैसे अपने स्टडीज़ भी प्लान करते हैं पहले, या अपने हो सकता है लोकेशन घर लेने के लिए एक जगह प्लान करते हैं, वैसे आप ये भी प्लान कर सकते हो कि आपको शादी करनी है या किस टाइप के relationship में रहना है, ये भी आप डिसाइड कर सकते हो।
Exactly. Yes. Exactly. Correct. Correct. Yes, you are totally right.
I think this was an amazing session आज का, एंड आई होप हमारे ऑडियंस को भी कुछ तो एक uh, कुछ तो आइडिया मिला होगा कि अगर वो किसी relationship के बैड पहलू से गुजर रहे हैं तो भी उनको कुछ तो uh, एक सेंस ऑफ रिलीफ मिला होगा, कुछ आइडियाज़ मिले होंगे अपने relationship को सुधारने के।
Yes.
So thank you so much for joining us.
Thank you so much, Praveen.
Yeah.